अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, welcome to my channel novels point. आज मैं आपके लिए एक बहुत मज़ेदार novel लेकर आया हूँ। चले novel स्टार्ट करते हैं। novel Mohabbatan Sachiyan ने, राइटर अज़मशी शेख। मुकम्मल urdu novel माही वे मोहब्बतां सच्चियाँ ने। किसी कॉल के आने पे मेरा मोबाइल गा रहा था, गाते गाते चुप हो गया। दो मिनट बाद सच्ची मोहब्बतें एक बार फिर फिजा में गूंजने लगीं। मैं नींद में डूबा पड़ा था। बड़ी मुश्किल खुद में फ़ोन उठाने की हिम्मत पैदा की, पर उठाने से पहले वक्त देखना नहीं भूला था। रात के दो बज रहे थे। या अल्लाह खैर कहकर मैंने फ़ोन कानों से लगा लिया। हेलो हेलो कहता रहा। आगे गंभीर खामोशी थी। चंद लम्हों बाद ये खामोशी ससकियों में बदल गई। मैं जो अभी तक बिस्तर पे औंधे मुंह पड़ा था, सीधा हो बैठा। थोड़ी देर पहले वाली नींद से बोझिल आंखें पूरी खुल चुकी थीं। इसका फ़ोन अगरचे पाँच साल बाद आया था, पर इसे पहचानने में मुझे पाँच मिनट भी नहीं लगे थे। इसकी वजह शायद ये थी कि बिछड़ जाने के बावजूद मैंने ये पाँच साल उसी के साथ है ये गुजारे थे। हर लम्हा उसे अपने करीब पाया था, हर दुआ में उसे याद किया था और हर पल ना चाहते हुए भी इसका इंतज़ार किया था। जानता था वापसी नामुमकिन है, फिर भी दिल उसी की तमन्ना किए हुए था। उसी इंतज़ार में मैं आज तक अपना नंबर भी तब्दील ना कर सका था और मोबाइल भी। मेरे मोबाइल पे कॉल आने पे बेल की जगह मोहब्बतां सच्चियाँ ने चल पड़ता है, ये भी उसी की कारस्तानी थी। मेरे दोस्तों ने मेरी खूब क्लास ली कि कहीं दाल सीन लोगों में ये बजने लगे तो बंदा कितना अकूरट लगता है, ख़त्म कर उसे। इसके जाने के बाद मुझे तने दिए कि अब तो इस सच्ची मोहब्बत से जान छुड़ा ले कि अब तो वो जा चुकी। कई बार सोचा पर मैं ऐसा कर नहीं सका। राबी बोल रे ही हूँ, इसने बिलाखिर ससकियों के दरमियान कह डाला। जानता हूँ, मैंने मुख्तसर जवाब दिया कि आज सुनने की बहुत तलब हो रही थी। फैजी में आ रही हूँ, इसने ससकी भर कर कहा। मैं याहोवो का नारा लगाता गिर हालात पहले जैसे होते पर याद आया कि अब तो कुछ भी पहले जैसा नहीं रहा। कब? बमुश्किल पूछ सका। कल पाकिस्तान के दोपहर बारह बजे पहुंच जाऊंगी, लेने आ जाना, अकेले आना, और हाँ अम्मा को मत बताना। इसने ताकीद करके फ़ोन काट दिया। मेरा दिल अचानक से ज़्यादा उदास हो गया। यकीनन अब वो भी खलकर रो रही होगी। मैं फिर से लेट गया। सोना चाहता था पर अब नींद कहाँ आने वाली थी। हम दोनों ताया चाचा की औलाद थे और इसके साथ ही वाओ हे मेरी खाला की बेटी भी थी। मैं खाला को खाला ही कहता था। चाची लफ्ज़ में मुझे अपनायत महसूस नहीं होती थी, पर चचा को चचा ही कहता। इस लफ्ज़ और रिश्ते दोनों से ही सच्ची मोहब्बतों की खुशबू आया करती थी। हमारा बचपन नून एक साथ बीता था। बहुत खूबसूरत बचपन था। एक छोटा पर खूबसूरत घर था जिसके आंगन में दो बच्चे खेला करते थे, छोटी छोटी शरारतें करते। हमारे माँ बाप हमें देख देख जिया करते थे। दोनों के यहाँ कई सालों से एक एक औलाद ही थी। फिर कई सालों बाद अल्लाह पाक ने मुझे एक बहन भी दे दी, पर मेरी बहन को मुझसे ज़्यादा राबी प्यार करती। तब मुझे बहुत गुस्सा आता जब वो मुझे छोड़कर नन्ही के साथ खेलने लगती।
तब दिल चाहता कि नन्ही मर ही जाए, जाने क्यों आ गई है। रब को शायद मेरी बात बहुत बुरी लग गई। इसने मुझसे नन्ही के साथ माँ बाप ही छीन लिए। एक दिन हम दूसरे शहर किसी रिश्तेदार की शादी पे गए। वापसी पे काफ़ी देर हो गई। सर्दियों की रात थी, इस रोज़ धुंध भी मामूल से ज़्यादा थी। मैं काफ़ी थक चुका था, सो सो गया। फिर शदीद कसम की चीखें सुनाई दी। बहुत तेज़ झटके लगे। मेरा सर गाड़ी की छत से बहुत ज़ोर से टकराया। मैंने आंखें खोल या मुझे कुछ खून दिखाई दिया। सब इधर इधर गिरे हुए थे। बस इतना ही देखा कि मेरी आंखें फिर से बंद हो गईं। मुझे कोई होश न रहा। फिर जब आंख खुली तो मैं हॉस्पिटल के बेड पे था। सबसे पहले मुझे जसका ख्याल आया, वो राबी ही थी। मैंने देखा कि मेरी खुली आंखें देखकर खाला जल्दी से मेरे पास आ खड़ी हुई थीं। राबी, मैंने सरगोशी की। फिर इनकी सोजी हुई आंखों का ताक़ुब किया तो मेरे साथ वाले बेड पे राबी ली थी नज़र आ गई। देखकर दिल को करार मिला, पर जिस हाल में देखा वो बहुत तकलीफ दह था। इसका मुंह पट्टियों में लिपटा हुआ था और एक टांग पर पलस्तर चढ़ा हुआ था। बाबा, अम्मा, चचा, नन्ही, मैंने सवालिया निगाहों से खाला की तरफ देखा। तुम्हें आराम की ज़रूरत है, सो जाओ, चलो शाबाश, आंखें बंद करो, देखो राबी भी सो रही है। इन्होंने मेरी पेशानी चूम कर कहा, और मैंने भी अच्छे बच्चों की तरह आंखें बंद कर लीं। दो दिन में मैं बे बिल्कुल ठीक था। मुझे और खाला को ज़्यादा चोटें नहीं आई थीं। राबी की टांग टूट गई थी, पर डॉक्टर का कहना था कि वो जल्द ही अपने पैरों पे चलने लगेगी। मसला ज़्यादा पेचीदा नहीं। चचा एक हफ्ते से आईसीयू में थे। इनकी हालत बहुत नाजुक थी। अपने माँ बाप के बारे में पूछता तो खाला बात टाल जाती। मेरा दिल सहम जाता। कभी कभी दिल करता कि जिद करके पूछूं, पर जब मैं इनका सता चेहरा देखता तो सोचता कि वो पहले ही चचाओ रे राबी की वजह से बहुत परेशान हैं, मुझे उनको और परेशान नहीं करना चाहिए। चचा को होश आया तो हम भागे भागे गए। इन्होंने मेरे सर पे हाथ रखा, आंखों ही आंखों में प्यार किया और मेरा हाथ खाला के हाथ में देकर बना कुछ कहे जहां फानी से कोच कर गए। हम देखते रह गए। मैं रोने लगा तो खाला ने मेरे आंसू साफ करके होंठों पे उंगली रख दी। मैं रोना चाहता था, आखिर इतना प्यार करने वाला बिछड़ा था जिसे इस वक्त अपनी औलाद से ज़्यादा मेरी फिक्र थी, पर मुझे रोने नहीं दिया गया। मुझे खाला पे रश्क आया कि इतने कड़े वक्त में वो तन्हा कैसे सब संभाल रही हैं। अपने माँ बाप की बेहिस्सी पे गुस्सा भी कि जाने हमें इस हाल में छोड़कर कहाँ चले गए हैं। जनाजा सामने पड़ा था, लोग आ रहे थे, जा रहे थे। मेरी नज़रें दरवाजे की तरफ थीं कि बस अभी अम्मा भी आती होगी। दिल बहुत उदास था कि इस सूरत को देखे भी दस दिन हो चले थे।
मेरी नज़रें दीद को तरस रही थीं, आंखें बार बार नम हो रही थीं और मैं खाला के डर से आंसुओं पे बंद बांधे बैठा रहा। तदफीन से फारिग हो गए तो सभी अपने घरों को चले गए। मैं और खाला बिल्कुल तन्हा रह गए। तब मैंने हिम्मत कर काफ ये पूछ ही लिया कि आखिर अम्मा बाबा कहाँ चले गए। इतने दिन हो गए हैं, तुम्हारे चचा इन्हीं के पास ही तो गए हैं। बहुत प्यार करते थे ना अपने भाई से, इसके बना रह नहीं सकते थे। तुम्हारा मेरा राबी किसी का भी ख्याल ना किया और चले गए। खाला हाथों में चेहरा छुपा कर रो दी। जब्त के सारे बंधन टूट गए। Underscore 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 underscore. मैं खाला को दिलासा देना चाहता था पर कैसे देता, मैं तो खुद टूट गया था, बिखर गया था। मेरी कल कायनात उजड़ चुकी थी। बेजान वजूद को घसीट कर बाबा के कमरे तक लाया और फिर खुद को लॉक कर लिया। बाबा की अम्मा की हर हर शे को छूता रहा, चूमता रहा और सीने से लगा कर रोया। एक तरफ रखी खिलौनों की टोकरी देख कर मैं बेकाबू ही हो गया। नन्ही मेरी नन्ही सी बहन, मुझे मुआफ कर देना, मैंने कभी तुम्हें भाई का प्यार दिया ही नहीं। काश तुम वापस आ जाओ, मैं तुम्हारे लाड हटाऊंगा, कसम से कंधों पे बैठा कर सैर करवाऊंगा। प्लीज़ आ जाओ ना। मैं इसकी गुड़िया को सीने से लगा कर रोता रहा। फिर दीदा वार उठा, बाबा की अलमारी खोली। इनके कपड़ों से एक खुशबू सी आया करती थी। मैंने इनके कमीज़ को खुद से लिपटा लिया, चोमा तो वैसी ही खुशबू आ रही थी। मुझे एस अलिफ लगा मेरे बाबा मेरे पास हैं। मैं कमीज़ की बाहों में लपट कर लेट गया। रोते रोते जाने कब आंख लग गई। आंख दरवाज़ा बजने की आवाज़ से खुली। मैं आंखें मिलता हुआ उठ बैठा। आंखों में अजब दुखन का एहसास हुआ। बड़े दिनों बाद ऐसी नींद आई थी। दरवाजे की आवाज़ उस वक्त बहुत बुरी लगी। दरवाज़ा खोला तो सामने खाला खाने की ट्रे पकड़े खड़ी थीं। मैं वापस अपनी जगह पर आ बैठा। बाबा की कमीज़ पे नरमी से हाथ फेरने लगा। वो भी मेरे पास आ बैठे। नवाला बनाकर मेरी तरफ बढ़ाया तो मैंने हाथ झटक दिया। नहीं खाना मुझे, मुझे बाबा के पास जाना है। मैं चेहरा छुपा कर रोने लगा। खाला ने तड़प कर मुझे सीने से लगा लिया। ना मेरी जान, ऐसा मत बोल, हमारे पास अब बचा ही किया है, अब तो ही तो है हमारे जीने का सहारा, हमारा साइबान। ऐसे बोलने से पहले तुझे मेरा और राबी का ख्याल नहीं आया। कैसे जिएंगे हम इस मुआशरे में जिस औरत के साथ कोई मर्द ना है। वह ज़माना उसे नोच खाता है। मर्द होना बहुत ज़रूरी है, चाहे वो मर्द बारह साल का ही क्यों ना हो। खाला मेरा सर चामे जा रही थीं। अगर तुम ही हिम्मत हार जाओगे तो राबी का सोचो क्या होगा। बाप तो उसने भी खोया है और अलिफ भी जाने कब तक उसने मजदूरी की ज़िंदगी जनी है। तुम्हें रोता देखेगी तो खुद भी हिम्मत हार जाएगी। तुम्हें तो इस कड़े वक्त में इसकी हिम्मत बनना है, नहीं तो तुम्हारी राबी गम से ही मर जाएगी। बनोगे ना इसका सहारा? बताओ। खाला ने बगौर मेरा चेहरा देखते हुए पूछा। हाँ, वो मेरी राबी है, मैं ही इसका सहारा बनूंगा। मैं अब कभी भी नहीं रोऊंगा, अपनी राबी को खुश रखूंगा, बहुत खुश। मैंने खाला के सीने में सर छुपा लिया। बस यही वो लम्हा था जब एक बारह साला फैजी को ग्यारह साला राबी से मोहब्बत हो गई।
सच्ची मोहब्बत, जिसमें आज तक रति बराबर भी फ़र्क नहीं आया था, बल्कि वक्त के साथ साथ इजाफा ही हुआ था। मालूम था कि अब मिलन मुमकिन ना, या फिर भी मैं उसी को चाहता रहा कि सच्ची मोहब्बत में तो मन मिले होते हैं, ये सिर्फ तन का करब कब मानती है। मैं इसे खो कर भी उसी का रहा। राबी अस्पताल से घर आ चुकी थी। मैं और खाला इसका बहुत ख्याल रख रहे थे। ज़िंदगी रफ्ता रफ्ता मामूल पे आ गई। पहले तो कभी कोई आकर हाल पूछ लेता था, दिलासा दे देता था। अब सब मसरूफ़ हो गए, किसी को हम याद ना रह गए। करीबी कोई रिश्तेदार था नहीं जो सदा साथ देता, और ऐसे हाल में तो कोई हो भी तो साथ नहीं दे पाता। वो कहावत है ना कि अंधेरे में तो साया भी साथ छोड़ जाता है। बस ये दूर हमारी ज़िंदगियों का तारीक दौर था, जो हम सब ने बहुत हिम्मत और हौसला से काटा। हमारा घराना खुशहाल घराना था। बाबा और चचा दोनों बहुत अच्छी नौकरी कर रहे थे, कुछ जोड़ भी रखा था। अगर सिर्फ दो वक्त की रोटी का सवाल होता तो हम घर बैठ कर भी खा सकते थे, पर खाला के ख्वाब और थे। वो हम दोनों को पढ़ा लिखा कर कुछ बनाना चाहती थीं, और इन ख्वाबों को पूरा करने के लिए इन्हें कुछ करना था। घर बैठकर नहीं खाया जा सकता था। बहुत सोच विचार करने पे इन्हें अंदाज़ा हुआ कि वो सिर्फ शाम की ट्यूशन ही पढ़ा सकती है, या मैं सुबह स्कूल चला जाता। राबी अभी इस काबिल ना थी। खाला को हर सूरत घर पे रहना था। राबी को तन्हा नहीं छोड़ा जा सकता था। मैं स्कूल से आ जाता तब हमें खाना खिलाकर वो अकेडमी चली जाती। मैं खुद अपना हो मीम वर्क करता और फिर राबी को भी पढ़ाता। यूं शाम तक वक्त गुजरने का पता ही ना चलता। तब शाम में खाला आकर खाना देती और फिर सब सो जाते। उसी तरह शब वाओ रोज़ बीत रहे थे। मुझे वक्त के साथ अंदाज़ा हो गया कि जो बात मुझसे कही गई थी वो राबी को भी समझाई गई थी। गोया खाला ने खुफिया तौर पर दोनों को एक दूसरे को खुश रखने की जिम्मेदारी सौंपी थी। मैं कभी जो भोले से माजी को दोहराने लगता तो राबी मेरी बात बदल देती, मेरा ध्यान बटा लेती। राबी को मुकम्मल तौर पर सेहत याब होते एक साल लग गया। मेरी मेहनत और मोहब्बत ने इसका एक साल ज़ाया होने से बचा लिया। वो टेस्ट देकर अगली क्लास में ही बैठी। हम बहुत खुश थे कि अब दोनों साथ में स्कूल जाया करेंगे। राबी मेरी नज़रों के सामने रहेगी। मेरा दिल पुरसुकून था, वरना पहले स्कूल जाकर बेचैन रहता था कि जाने क्या कर रही होगी। खाला तो अपने कामों में मसरूफ़ होंगी, वो तन्हा बिस्तर पे पड़ी रोना रही हो। अब खाला ने एक स्कूल की नौकरी भी कर ली थी। हमें स्कूल छोड़कर वो अपने स्कूल चली जाती थीं। हम वक्त पे वापस आ जाते पर वो अक्सर लेट हो जाती थीं। प्रिंसिपल ने कोई ना कोई काम इनके लिए निकाल कर रखा होता था। हम दोनों घर आकर यूनिफॉर्म चेंज करके खुद ही कुछ ना कुछ बनाकर खा लेते थे।
राबी मेरे लिए प्यार से छोटी छोटी टेढ़ी मेढ़ी रोटियां बनाती और मैं आमलेट बनाने में इसकी मदद करता। या रात का सालन होता तो वो गर्म करने लगता। रोटी होती तो बेमज़ा थी, पर इसकी मोहब्बत में मुझे इससे ज़्यादा अच्छा खाना कोई ना लगता था। कभी खाला के लिए भी बना कर रखते। वो आकर ये खाना खाती तो अक्सर आबेदीदा हो जाते, तब हम दोनों को गले लगा लेती। मुझे मुआफ़ कर दो मेरे बच्चों, मैं तुम्हारा इस तरह से ख्याल नहीं रख पा रही जैसा कि तुम्हारा हक है, पर यकीन करो मैं ये सब सिर्फ तुम लोगों के लिए ही कर रही हूँ। हम इनके मुंह पे हाथ रखा रे उनसे लपट जाते, फिर इनके आंसू साफ करके इन्हें गुदगुदाने लगते। तब वो हंसी से लौटपोट हो जाया करती थीं। हमारे पास इन्हें हंसाने का बस एक यही तरीका था, वरना हम इनके लिए कर ही किया सकते थे। स्कूल के बाद वाओ हे अकेडमी चली जाती। शाम में घर आकर खाना बनाना, सुबह के कपड़े तैयार करना। जब बिस्तर पे लेटी तो दर्द से कराहटते, तब मैं और राबी उठकर इन्हें दबाने लगते। वो मना करती रह जाती, पर हम बाज ना आते। सब हे से शाम तक मुसलसल काम करना पड़ता था। इतनी मशक्क़त की कहाँ आदी थी। ये किस्मत भी जाने किया किया खेल खेल जाती है। मैं इनका सता हुआ चेहरा देखता, आंखों के गर्द हल्के, रंग भी मध्यम पड़ने लगा था। वो अपनी उम्र से कहीं ज़्यादा की दिखाई देने लगी थी। दो साल पहले वाला चेहरा तो कहीं खो ही गया था और इनके वो ज़िंदगी से भरपूर कहे तो चाचा के साथ ही इनकी कब्र में जा सोए थे। थोड़ी देर में ही वो गहरी नींद सो जाती थीं। तब हम भी लेट जाते। जिंदगी का पहिया मुस्तकिल मिजाजी से घूमता रहा। मैट्रिक के पेपर्स देने के बाद खाला से पूछा कि मैं मोहल्ले के छोटे बच्चों को ट्यूशन पढ़ा लिया करूं तो वो बहुत बरहम हुई। तुम्हारी अभी उम्र नहीं है इन कामों में पढ़ने की, अपनी पढ़ाई मुकम्मल करो तुम, फिर सारी ज़िंदगी कमाना ही है, पढ़ाना ही है तो राबी को पढ़ा दिया करो। मैं देख रही हूँ वो बहुत लापरवाह होती जा रही है। मैंने ताबादारी से सर हिला दिया। फिर मैं जी जान से उसे पढ़ाने लगा। वैसे तो वो जान छुड़ाती थी, पर मेरी बात भी नहीं टाल सकती थी, सौ से पढ़ना ही पड़ता था। मेरा रिजल्ट आया तो मैंने अपने इलाके में टॉप किया था। खाला बेहद खुश थी। अपने ख्वाब पूरे होने की उम्मीद जाग उठी थी और उसी खुशी में इन्होंने राबी की अच्छी खासी क्लास भी ले डाली। इसे नालायका और काम चोरी के तने भी दे डाले। वो जो मेरी खुशी में दिल वो जान से शरीक होना चाहती थी। अतनी बातें इतने तने सुनकर रोने धोने बैठ गई और मुझसे भी खफा हो गई। शाम तक रोती रही। खाला ने परवाह ना की, पर मैं उसे रोता नहीं देख सकता था। खाला से आंख बचा कर इसके पास जा पहुंचा। इसने मुंह फेर लिया। अच्छा, अब आइंदा अच्छे नंबर नहीं लूंगा, बस तुम नाराज़ ना हो मुझसे। तुम्हें पता है ना, मैं तुमसे बात के बना नहीं रह सकता। मैंने छोटटे ही कह दिया। नहीं, तुम ऐसा नहीं करोगे, कभी भी नहीं। मैं तमा यह हमेशा सबसे आगे देखना चाहूंगी, समझे तुम? इसने मेरा हाथ अपने हाथों में लेकर बहुत मान से कहा। अच्छा ठीक, अब तुम मेरी मर्जी से पढ़ोगी तो देखना तुम्हारे मुझसे भी ज़्यादा नंबर आएंगे।
मैंने इसका मूड अच्छा करने को कहा, नहीं मुझे तुमसे ज़्यादा नंबर नहीं लेने, मुझे तुमसे एक कदम पीछे रहना अच्छा लगता है, एक नंबर कम लूँगी तुमसे। वो चहक कर बोली, पागल हो तुम तो। मैं हंस दिया, हाँ मैं पागल हूँ। इसने मेरी आंखों में आंखें डालकर कहा। वो पागल ही थी मेरे प्यार में। हम दोनों एक दूसरे को चाहते थे पर ज़बान से कहने की अभी उम्र ना थी, सो बस आंखें ही पढ़ा करते थे। खाला ने मुझे अपने पास बुलाया। जी खाला जान। मैं उनके पास जाकर बैठ गया। इन्होंने एक डब्बा मेरी तरफ बढ़ा दिया। ये क्या है? मैंने हैरत से पूछा। डब्बा खोला तो इसमें मेरी माँ का जेवर था। मुझे क्यों दे रही हैं? मैंने फिर पूछा। तुम्हें नहीं, नून हुन्ना दे रही। अब तुमने कॉलेज में एडमिशन लेना है। मेरी तनख्वाह इतनी नहीं है कि किताबें और कॉलेज की भारी फीस अदा की जा सके, सो तुम इसमें से कुछ निकाल लो, फिर मेरे साथ चलो, बाजार में बेच कर ज़रूरी काम निपटा लेते हैं। मैं खुद उसे नहीं हाथ लगा सकती, ये तुम्हारी अमानत है। खाला ने मुतानत से कहा। ऐसी बातें मत किया करें प्लीज़, मेरे लिए आप माँ ही हो, आप मेरे हक में कुछ भी गलत नहीं कर सकती, मुझे इस बात का पूरा यकीन है। मैंने इनका हाथ चूमते हुए कहा। फिर भी मेरे बच्चे, तुम्हें मेरा हुक्म मानना पड़ेगा। चलो अब जल्दी करो, काम जितनी जल्दी निमट जाए अच्छा है। इन्होंने अपना हाथ छुड़ाते हुए कहा। मैं समझ गया कि वो करना ही पड़ ये गा जो इन्होंने कह दिया। सो डब्बे में से माँ के भारी भरकम बंदे निकाल लिए। अच्छे कॉलेज में मेरा एडमिशन हो गया। मैं पढ़ाई में मसरूफ़ हो गया। मुझे अब पहले से ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत थी। राबी को पढ़ाने का ज़्यादा वक्त ना मिलता, फिर भी वो जहां मुश्किल पाती मेरे पास चली आती। तब मैं अपने सब काम छोड़कर उसे वक्त देता, पर वो भी कोशिश करती कि मुझे ज़्यादा डिस्टर्ब ना करे। इसके इम्तिहान हो गए, काफ़ी तसल्ली बख्श हुए। रिजल्ट आ या तो नंबर तो अच्छे थे पर वो मेरी तरह टॉप ना कर सकी थी। बड़ी हिम्मत है तुम्हारी राबी, घर भी संभाला, तैयारी भी खुद की, किसी से ट्यूशन भी नहीं ली, फिर भी इतने अच्छे नंबर, भा कमाल कर दिया तुमने। गिफ्ट तो उन डाल यना पड़ेगा, चलो फिर तुम्हारा गिफ्ट दियो रहा। खाला के कुछ भी कहने से पहले मैं उसे दिल खोल कर दाद देने लगा और फिर उसे उसी खुशी में अच्छी सी चाय बनाने भेज दिया कि कहीं खाला फिर उसे मेरी मिसालें देकर डानिट ना पिला डालें। खाला भी शायद मेरा मुद्दा समझ चुकी थी, सो खामोश ही रहीं। अगले रोज़ मैं कॉलेज से वापसी पे इसके लिए एक सूट लेता आया। घर पहुंचा, मेरे हाथ में लिफाफा देखकर इसकी आंखें चमक उठीं। मेरे लिए गिफ्ट लाए हो ना? वो चहकी। मैंने इस बात में सर हिला दिया। इसने मेरे हाथ से लिफाफा उचक लिया, खोला तो खुशी से चीख उठी। मैं इसकी पसंद का रंग लाया था। कितनी देर अपने साथ लगाकर देखती रही। अच्छा लगेगा ना? इसने बच्चों सी मासूमियत से पूछा। मैं हंस पड़ा। हाँ बहुत अच्छा, मजाक उड़ा रहे हो मेरा। वो मेरी हंसी का बुरा मीना गई। अरे नहीं, ऐसी बात नहीं। मैं इसकी नाराज़गी से घबरा गया। ये खाला की तरफ से है, मैं भी तुम्हें कुछ देना चाहता हूँ। क्या ये अम्मा ने दिया है?
सच बताओ। वो मेरी बात काट कर बोली। हाँ, मैंने इसका अपनी माँ के लिए दिल साफ करने के लिए झूठ बोला। इन्होंने तो मुझे झूठे मुंह मुबारक नहीं दी तो कैसे माँ नून कि ये गिफ्ट तुम इनके कहने पे लाए हो। इसने सोट एक तरफ डालकर मुंह फुला लिया। वो एक माँ होने के साथ साथ एक टीचर भी हैं, और ये तो तुम जानती ही हो कि ये स्थानीय कितनी खड़ूस होती हैं, इसलिए खाला की बातों को दिल पे ना लिया करो। मैंने इसे हंसाने को ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए और मेरा मकसद पूरा भी हो गया। एक खूबसूरत कहकहा फ़िज़ा में गूंजा। अब मेरा गिफ्ट नहीं देखोगी क्या? इससे पहले कि वो कोई और बात करती, मैंने इसका ध्यान बदला। हाँ हाँ क्यों नहीं, दिखाओ किधर है। इसने बड़े इश्तियाक से मेरी जानिब देखने लगी। इसके लिए पहले तुम्हें आंखें बंद करना पड़ेगी। मैंने शरारता कहा। लो ये क्या बात हुई, अब ऐसा भी किया है कि मुझे आंखें बंद करना पड़ेगी। मैं नहीं कर रही आंखें बंद, तुम ज़रूर कोई काकरोच रख दोगे मेरे हाथ पे, या कोई चूहा मुझ पे उछाल दोगे। इसने पुराने वाक़यात याद करके झुरझुरी ली। मुझे नहीं चाहिए तुम्हारा गिफ्ट, ना बाबा ना, मुझे तो तुम मुआफ ही रखो। वो डर कर मेरे पास से उठने लगी तो मैंने इसे हाथ पकड़ कर रोक लिया। कसम से अब ऐसा कुछ नहीं करूँगा, मैंने संजीदगी से कहा। वो बैठ गई। ये और आंखें बंद कर लें। पर खौफ के साए इसके चेहरे पे लहराते साफ दिखाई दे रहे थे और इसकी सांस भी शायद फूलने लगी थी। वो मेरी मोहब्बत में पास बैठ तो गई थी, पर उसे मुझसे अभी वही पुरानी बदतमीज़ी की ही उम्मीद थी। इसकी इस हालत ने मुझे मुस्कुराने पे मजबूर कर दिया। मैंने जेब से अंगूठी निकाली। ये एक नगीने वाली नाजुक सी अंगूठी मेरी माँ की थी जो कि खाला से नज़र बचा कर मैंने ज़ेवरात वाले डब्बे में से निकाल ली थी और उसे कसम के किसी मौका के लिए संभाल रखी थी। मुझे लगा था कि अब और देर नहीं करनी चाहिए, मुझे अब इससे दिल की बात कह देनी चाहिए। मैंने अंगूठी इसकी उंगली में डाल दी और हाथ चूम डाला। अलिफ सकी आंखें एक झटके से खल गई और फिर खली की खली रह गईं। इसे मुझसे ऐसी बेबाकी की उम्मीद ना थी। वो हाथ छुड़ाकर भागने लगी तो मैंने रास्ता रोक लिया। राबी मुझे गलत मत समझना, मैं प्यार करता हूँ तुम से। ये अपनी माँ की अंगूठी तुम्हारी उंगली में डालकर तुम्हें अपने नाम कर रहा हूँ। जैसे ही मैं अपने पैरों पर खड़ा हो गया, खाला से तुम्हें मांग लूँगा, और मेरा ख्याल है कि इन्हें तुम्हारे लिए मुझसे बेहतर कोई ना मिलेगा। और वैसे भी खाला मुझसे पहले ही दबे लफ्ज़ों में कह चुकी हैं कि राबी तुम्हारी है, इसका ख्याल तुम्हें ही रखना है। तुम भी तो कुछ बोलो, क्या तुम भी मुझसे प्यार करती हो? क्या सारी ज़िंदगी मेरे साथ बीत आना चाहोगी? मैंने इसकी खामोशी से घबरा कर पूछा। वो कुछ कहे बना ही शर्मा कर हाथ छुड़ा कर भाग गई। इसका ये अंदाज़ इसका खिला इजहार ही था। दिल झूम झूम उठा। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। मैं जो खड़ा मुस्कुरा रहा था जल्दी से संभल गया। अस्सलामु अलैकुम खाला जान। मैंने आगे बढ़कर इनके हाथ से परस पकड़ लिया। वालेकुम अस्सलाम, इन्होंने थके लहजे में जवाब दिया। राबी इनके लिए पानी ले आई। वो शर्माई लजाई सी अभी भी मुझसे नजरें चुरा रही थी।
ये सूट किसका है? खाला ने कुर्सी पे धरा सूट हाथ में लेते हुए पूछा। मेरा सूट है जो आपने मुझे गिफ्ट दिया है। कमाल है, अपना दिया हुआ सूट ही नहीं पहचाना आपने, राबी ने खफगी दिखाते हुए कहा। खाला की आंखें हैरत से फैलने लगीं। इससे पहले कि वो भांडा फोड़ देती। खाला, आपने जो रात को पैसे दिए थे ना, इनसे मैं ये सूट लाया हूँ, कैसा है? मैंने पास बैठकर इनका हाथ धीरे से दबाया। और वो अच्छा, बहुत प्यारा है और सूट से ज़्यादा इसका कलर प्यारा है। खाला मेरा इशारा समझ चुकी थी। तारीफ पे राबी निहाल ही हो गई और खाना लगाने चली गई। इसके जाते ही खाला ने मेरे कान खींच लिए। कहाँ से आए तुम्हारे पास इतने पैसे, और झूठ क्यों बोला इसके साथ? वो वो आप कान छोड़ेंगी तो बताऊंगा ना, मैंने दर्द से बलबलाने की एक्टिंग करते हुए कहा। मैंने एक महीना बिलाल के भाई को ट्यूशन पढ़ाई है, इसके इम्तिहान होने वाले थे और इसके ट्यूटर का एक्सीडेंट हो गया। इसने मुझसे रिक्वेस्ट की तो मजबूरा मुझे राज़ी होना पड़ा। मैंने फीस लेने से इनकार किया तो उसने ज़बरदस्ती मेरी जेब में डाल दी कि तुम्हारी मेहनत की कमाई है, इनकार मत करो। और दूसरी बात यह कि राबी आपकी तरफ से बदगुमान हो रही थी, सोचा गिफ्ट मिलेगा तो दिल साफ हो जाएगा इसका। अभी छोटी है ना, सो आपकी मोहब्बत को समझती नहीं है, डांट डपट को आपकी नफ़रत समझने लगती है। मेरी बात सुनकर खाला ने कुछ कहा नहीं, बस प्यार से मेरे सर पे हाथ रख दिया। Underscore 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 underscore. Rabi का गर्ल्स कॉलेज में एडमिशन हो गया। अब मैं कॉलेज से वापसी पे उसे लेता हुआ घर आता था। मेरे दिल की बे अत कह देने के बाद अब वो थोड़ी शर्मीली सी हो गई थी। अब मुझसे बदतमीज़ी भी नहीं करती थी, बात बात पे लड़ना भूल ही गई थी। राबी, मुझे पछतावा हो रहा है कि मैंने इजहार करने में इतनी देर क्यों की। एक दाल नून कॉलेज से वापसी पे मैंने इसे शरारता कहा। उसने आबरू अचुकाए जैसे मेरी बात की समझ न आई हो। भाई, मुझे बहुत पहले दिल की बात कह देनी चाहिए थी। इतना अरसा फजूल में तुमसे मार खाता रहा, तुम्हारी जली कटी सुन्नत अलिफ रहा। अब देखो ना, इस दिन के बाद तुमने एक बार भी मुझसे लड़ाई नहीं की और मुक्का मारने का तो तुमने सोचा भी नहीं। एम आई राइट? मैंने इसे छेड़ते हुए कहा। ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं तो वैसे ही पढ़ाई में मसरूफ़ हो गई हूँ, मौका और वक्त नहीं मिला। वो मसनूई खफगी दिखाते हुए बोली। वैसे तुम्हें अभी अंदाज़ा नहीं कि ये शर्माती लजाती महबूबाएं, ये मनगियतरें शादी के बाद कितनी जालिम बीवियां बन जाती हैं। उसने भी मुझे छुड़ाने के लिए कहा। और तो क्या तुम शादी भी मुझसे ही करोगी? मैंने एंट का जवाब पत्थर से दिया। क्या मतलब है तुम्हारा? इसने मेरी पुश्त पे एक मुक्का जड़ते हुए पूछा। मेरी हंसी निकल गई। प्यार तुमसे करती हूँ तो जाहिर है शादी भी तुम ही से करूँगी, समझे? इसने गुस्सा दिखाया। रली, तुम भी मुझसे प्यार करती हो? मैंने इसे फिर छेड़ा। इसके रुखसारों पे लाली बिखर गई कि अनजाने में वो खिला इकरार कर बैठी थी। अब तो मैं कह कहा ही लगा बैठा। अक्सर ऐसी मोहब्बत भरी नोक झोंक हो जाया करती थी। फिर मेरे इम्तिहान शुरू हो गए। मैं रातों को जाग जाग कर पढ़ता कि खाला के ख्वाब जो पूरे करने थे।
वो भी मेरे साथ जागत। ये कभी पानी ला कर देती, कभी दूध और चाय से मेरी खातिर मदारत करती। मैं कहता रह जाता कि सो जाओ, सुबह तुम्हें कॉलेज भी जाना, पर वो टस से मस ना होती। मैं पेपर दे कर आता तो फिर लंबी तान कर सो जाता, पर वो जाने कब नींद पूरी किया करती थी। मेरे पेपर्स ख़त्म हुए तो इसके शुरू हो गए। अब मैं इसके साथ रात जागता, इसे पढ़ाता। हम दोनों पेपर्स से फारिग हो गए। वो घर संभालने लगी। मैंने एक दो ट्यूशन पकड़ ली। रस लट मेरा इस बार भी शानदार आया। अब मुझे खाला के ख्वाब पूरे होते नजर आने लगे। इंजीनियरिंग में दाखिला लेना था, फिर से भारी फीस भरनी थी, सो एक बार फिर अम्मा के जेवरात मेरे सामने पड़े थे। मैंने चूड़ियाँ नक्का लामले राबी के लिए भी कुछ निकालना चाहता था, पर खाला ने मौका नहीं दिया। मेरा ख्याल है अब तुम कोई सेकेंड हैंड सस्ती सी बाइक भी ले लो। यूनिवर्सिटी साइकिल पे जाओगे तो अच्छा नहीं लगेगा और रोज़ रोज़ बसों में धक्के खाना भी आसान नहीं। खाला ने मेरे दिल की बात कह डाली और मैंने फ़ौरन मान ली। बिलाल कुछ दिनों से अपनी बाइक बेचने की बात कर रहा था। इसके बाबा ने पास होने पे उसे नई दिलाने का वादा किया था। मैंने उसी से ले ली। मैं पहले दिन तैयार होकर शान बेनियाजी से बाइक पे बैठा और खाला को आवाज़ें देने लगा कि आ जाएं, आपको भी रास्ते में छोड़ता जाऊंगा। पीछे से किसी ने आकर मेरा कान मरोड़ा तो मेरी चीख निकलते नेक लते रह गई। ये राबी थी। देख रही हूँ आज तुम हवाओं में उड़ रहे हो, तुम्हें मैं नज़र ही नहीं आ रही। चार दिन हो गए हैं बाइक लिए हुए, कसम ले लो जो मुझे एक बार भी ऑफर करवाई हो। अच्छा, तो इस बात पे मुंह फूला हुआ था मोहतरमा का। चल ठीक है, मौका मिलते ही आइसक्रीम खिलाने ले चलूँगा। डन, मैंने आंख मार कर कहा। राबी दरवाज़ा बंद कर लेना, कोई भी आए खोलने की ज़रूरत नहीं। खाला की आवाज़ सुनकर वो मेरा कान छोड़कर कदरे पर हट गई। जी अम्मा, जो आपका हुक्म, इसने मामूल से ज़्यादा ताबादारी दिखाते हुए कहा। कॉलेज पहुंचा तो पता चला कि आज कोई क्लास नहीं होनी, स्टूडेंट बस एंजॉय करेंगे, सीनियर नए आने वालों के साथ शोगल फर्म आएंगे। मैं किसी के हाथ नहीं लगना चाहता था, सो घर की राह ली। दो घंटे बाद ही मैं घर के बाहर था। इतनी जल्दी मुझे आता देखकर राबी परेशान सी हो गई। क्या बात है, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है, इतनी जल्दी अभी गए? इसने घबरा कर पूछा। हाँ हाँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, जल्दी से चादर लेकर आ जाओ, आइसक्रीम खाने चलते हैं, मैंने आहिस्ता से कहा। मबादा के हमसाया ना सुन लें। वो आ गई। दरवाज़ा बाहर से बंद किया और बा अक पे आ बैठी। इसने मुझे ज़ोर से पकड़ रखा था। पहली बार बाइक पे बैठी थी तो खौफजदा हो रही थी। मैं ज़रा सी स्पीड तेज़ करता तो मक्के से मेरी तवाज़ो की जाती। वो खौफ के मारे मुझसे चुपकी हुई थी और मेरी हंसी ही नहीं रुक रही थी।
आइसक्रीम खाने के बाद मैं उसे मार्केट ले गया। इसकी पसंद की चूड़ियाँ दिलाएं। ये किस लिए? इसने हैरत से पूछा। तुम्हारा रिजल्ट आ गया है मैडम। मैंने धमाका किया। किया? वो सर से पैर तक कान पे गई। किया बना? इसकी आंखों में आंसू आ गए। पगली पास हुई हो तो गिफ्ट दिला रहा हूँ ना। मैंने इसकी अकल पे मातम किया। इसकी सांस में सांस आई। सूरी इस बार कोई ख़ास तोहफा नहीं दे सका, पर यह मेरा परामस है कि अपनी कमाई से तुम्हें सोने की चूड़ियाँ दिलाऊंगा। मैंने अपनी शर्मिंदगी मटाने की कोशिश की। पागल मत बनो, यूं दिल छोटा क्यों करते हो? तुम्हारी दिलाई हुई ये चूड़ियाँ सोने से ज़्यादा कीमती हैं, समझे तुम? इसने मसनूई रोब झाड़ते हुए मोहब्बत से कहा। इसे घर के बाहर ही उतार कर मैं खाला को लेने चला गया। इन्हें ऐसा ही लगा कि मैं यूनिवर्सिटी से सीधा इन्हें लेने पहुंच गया हूं कि मेरा बैग अभी भी मेरे कंधों पे झूल रहा था। आज तो बहुत भूख लग रही है, अच्छा किया तुम लेने आ गए, चलो जल्दी करो, घर पहुंचकर खाना खाएं। खाला ने निढाल लहजे में कहा। ख्याल आया कि आज भांडा फूट ही जाना है, हम इतना वक्त घर से बाहर गुजार आए हैं, खाना तो तैयार नहीं किया गया होगा, आपको कुछ बाहर से खिला दूं। मैंने जान बख्शी की सूरत निकालना चाहिए। ना बेटा, अब बाहर के खाने कहाँ हजम होने मुझे, घर की दाल की भल्ली। कहकर वो बाइक पे बैठ गईं। मुझे अपना हलक खुश्क होता महसूस होने लगा। घर दाखिल हुआ तो किचन से आवाज़ें आ रही थीं। राबी जल्दी से खाना लगा दो, बहुत भूख लग रही है बेटा, मेरी तो अब जान निकली जा रही है। खाला ने धाई दी। जी अम्मा। राबी की पर सुकून आवाज़ आई। मुझे इसके लहजे का सुकून तशवीश में डाल गया। थोड़ी देर में कड़ी पकौड़े और गर्मा गर्म रोटियां सामने पड़ी थीं। अम्मा, खाला सफ़ी ने कड़ी भेजी है ख़ास आपके लिए। इसने खाला की प्लेट में सालन निकालते हुए बताया। मैं जो अब तक आंखें फाड़े सालन के बाउल को देख रहा था, ने गहरी सांस खारिज की। दिल चाहा अभी जाकर खाला सफ़ी के हाथ चूम लूं। खाला खाना खाकर थोड़ा सा सताने चली गईं। राबी बर्तन समेटने लगी। आज तो बाल बाल बच गए। मैंने सरगोशी की। वो मुस्कुरा दी। सच्ची और पाकीज़ा मोहब्बत करने वालों का अल्लाह भी साथ दिया करता है। वो कहकर चली गई। बेशक मैं भी मुस्कुरा दिया। खाला को इसके रिजल्ट का पता चलाते वो कुछ पैसे इसकी हथेली पे रख दिए कि अपनी मर्जी से कुछ ले लेना। इन्हें शायद ख्याल होगा कि मैं पहले वाली हरकत फिर ना कर गुजरूं, सो इस बार खुद ही उसे दे दिला दिया। वो बहुत खुश थी और इसकी ये खुशी मुझे ज़माने भर से ज़्यादा अजीज़ थी। अब हम पहले से ज़्यादा मेहनत करने लगे। मेरा अगला सेमेस्टर पहले से ज़्यादा मुश्किल था। वक्त गुजरता रहा, इम्तिहान होते रहे, हम पास भी होते रहे, प्यार भरी नोक-झोंक और शरारतें होती रहीं। खाला जान अब बहुत थक चुकी थीं, बीमार सी रहने लगी थीं। अब मैं इंजीनियरिंग के आखिरी साल में था और वो भी बैचलर ऑफ साइंस के इम्तिहान देने वाली थी।
खाला को अचानक बुखार ने अनून लिया। हम बहुत परेशान हो गए। बुखार था कि कम होने का नाम ही नहीं ले रहा था। हमें खाला की फिक्र थी और इन्हें स्कूल की। स्कूल में बच्चों के सालाना इम्तिहानात होने वाले थे। ऐसे नाजुक वक्त में खाला की गैर हाजिरी स्कूल वालों के दबाव की वजह से राबी सको लाम जाने लगी कि खाला ठीक से रेस्ट कर सकें। डॉक्टर ने कहा कि टेस्ट करवाओ। पता चला कि इन्हें टाइफाइड हो गया है। अब राबी स्कूल जाती, मैं खाला की देखभाल करता। इलाज शुरू हो गया था। ये ऐसी सख्त बीमारी तो नहीं नून होना थी, पर खाला में अब वो पहले वाली हिम्मत ताकत न रही थी। परेशानियों और सख्त मेहनत ने उन्हें वक्त से पहले ही बूढ़ा और कमज़ोर कर दिया था। वो सारा दिन बिस्तर पे पड़ी रहती थीं। राबी स्कूल से आकर घर भी देखती और रात अपनी किताबों को वक्त देती। मुझे इस पे तरस आने लगा और गैरत भी कि जवान मर्द आराम से घर बैठे और घर की औरत बाहर धक्के खाए। खाला मैं सोच रहा हूँ, जब तक डिग्री पूरी नहीं हो जाती तब तक छोटी मीम वटी नौकरी कर लेता हूँ। अब आप या राबी को काम करता नहीं देख सकता। शर्म से मेरा सर झुका हुआ था। पागल मत बनो, राबी ने कौन सा सारी जिंदगी नौकरी करनी है, बस चंद दिन की बात है, फिर मैं खुद स्कूल चली जाऊंगी। ते मीम सुकून से अपनी डिग्री पूरी करो। आखिरी साल तो बहुत मेहनत की ज़रूरत होती। मुझे सिर्फ मुकम्मल डिग्री नहीं, शानदार डिग्री चाहिए। फिर बेटा तुमने ही कमाना है सारी ज़िंदगी और हमने बैठकर खाना है ना। मेरा बेटा परेशान मत हो, बस अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे। पहले ही मेरी इस कमबख्त बीमारी की वजह से तुम्हारा इतना वक्त ज़ाया हो चुका है। खाला ने प्यार से मेरे सर पे हाथ रखते हुए कहा। स्कूल में इम्तिहान ख़त्म हो गए। खाला की तबीयत अभी ते काफ नहीं संभली थी। राबी के इम्तिहान शुरू होने वाले थे, उसे स्कूल से छुट्टियां लेनी पड़ें। स्कूल वालों ने भी फराखदिली का मुजाहिरा किया और तनख्वाह की कटौती के बगैर ही एक माह की छुट्टियां दे डालें। वो दिल वो जान से पढ़ हाई में मगन हो गई। इम्तिहान शुरू हुए, वो तो घिन चक्कर ही बन गई। इम्तिहान की तैयारी, घर के काम, खाला की देखभाल, इसे तो मुझसे बात करने की भी फुर्सत ना थी। दिल था कि उदास होने लगा था। मैं पुरानी बातें याद करके दिल बहला लेता और फिर पेपर्स ख़त्म हो गए। खाला को खाना खिलाकर और दवा देकर वो बाहर सहन में आ बैठी। मैं यूनिवर्सिटी से लौटा, सामने इसे देखा तो देखता ही रह गया। बहुत उजली उजली लग रही थी। बाल शानों पे बिखरे हुए थे, शायद नहा कर आई थी। ऐसे क्या देख रहे हो? इसने नखरीले अंदाज में पूछा। लो अब इतने दिनों बाद नजर आई हो तो देखूं भी ना। मैंने बाइक एक तरफ खड़ी करते हुए रूठे लहजे में कहा। मेरी बात पे वो कहकहा लगा बैठी। मैंने घबरा कर इसके मुंह पे हाथ रख दिया। खाला कहाँ हैं? मैंने चोर निगाहों से इधर इधर देखा। सो रही हैं, इसने मेरा हाथ पीछे करते हुए आहिस्ता से कहा। मैंने गहरी सांस ली। इतना डरते हो तो अम्मों से बात कैसे करोगे, कैसे मांगोगे मेरा हाथ? राबी ने संजीदगी से कहा और सर अपने घुटनों में दे दिया।
शायद आंखों की नमी छुपाने की कोशिश कर रही थी। पगली मुझे माँ नगना ही नहीं पड़ेगा। खाला खुद की अपनी पगली का हाथ मेरे हाथ में। कोई और तो आने से रहा इस बोंगी चुड़ैल के लिए। मैंने सीटी बजाकर उसे छेड़ने की कोशिश की। दफ़ा हो जाओ। इसने लात मारकर मुझे दीवान से नीचे गिराने की कोशिश की। कहाँ मेरे आका? मैंने हाथ सीने पे रखकर सर को झुकाते हुए एक्टिंग की। जहन्नम में और तुम्हारी जहन्नम इस तरफ है। इसने मेरे कमरे की तरफ इशारा किया। मैंने ताबादारी दिखाई और बैग उठाकर कमरे की तरफ चल दिया। अगर मूड हो तो फ्रेश हो के आ जाओ, खाना लगाने लगी हूँ। इसने पीछे से आवाज़ लगाई और मैं मुस्कुरा दिया कि वो गुस्से और नाराज़गी में भी मेरा ख्याल रखना नहीं भूलती थी। खाने की चटाई पे बैठे हमने बहुत बातें की। एक महीना का सटाक इकट्ठा हुआ पड़ा था। दिल जितना उदास था आज सैर हो गया था। दिल की सारी बेचैनी और दूरी का एहसास मिट गया था। खाला की तबीयत कुछ संभल चुकी थी पर वो इस काबिल नहीं थी कि स्कूल की ड्यूटी दे पाती। और राबी ने एक बार फिर स्कूल जाना शुरू कर दिया। इसे जाते हुए महीना भर ही हुआ था कि एक दिन स्कूल की प्रिंसिपल राबी के साथ घर चली आईं। खाला से मिली। खाला भी उनसे मिलकर बहुत खुश हुई। इन्होंने खाला से कहा कि अब वो रिज़ाइन कर दें और राबी को मुस्तकिल नौकरी करने की इजाज़त दे दें। राबी को आपसे डबल तनख्वाह दी जाएगी। वो माशाअल्लाह बहुत काबिल है और हमें अब साइंस की टीचर की अशद ज़रूरत है। खाला ने टाल मिटूल से काम लेना चाहा पर प्रिंसिपल भी शायद ये काम हर सूरत करने की ठान कर आई थीं। खाला को मीना कर ही दम लिया। जब पता चला कि राबी की नौकरी पक्की हो गई, मुझे काफ़ी गुस्सा आया, पर अभी गुस्सा करने का कोई हक नहीं रखता था। सो मुंह बना लिया। राबी से भी बोलचाल बंद कर दी। मैं ज़्यादा वक्त अपनी किताबों को देने लगा। वो बात करने की कोशिश करती तो टेस्ट का बहाना करके इससे जान छुड़ाने की कोशिश करता। रात खाला सो गई। मैं बैठा पढ़ रहा था और साथ में कुड़ भी रहा था। वो चाय के दो कप बना कर ले आई। मैंने ध्यान न दिया और ख़ुद को बहुत मसरूफ़ जाहिर किया। वो भी पास बैठ गई। काफ़ी देर ते काफ मेरा चेहरा तकती रही। मैंने नज़र उठाकर भी ना देखा। अगले लम्हे उसने मेरा हाथ अपने गरम गरम हाथों में ले लिया। नाराज़ हो? मैं पिघलने लगा पर खुद को मजबूत जाहिर किया। मेरा ख्याल है तुम जानती हो, मैंने रूठे लहजे में कहा, मेरी नौकरी की वजह से। इसने फिर पूछा। मैंने इसे घोरा। जाहिर है, मैंने कौन सा कंट्रैक्ट साइन कर दिया है कि सारी ज़िंदगी नौकरी करूंगी। जिस दिन तुमने अम्मा से मेरा हाथ मांग लिया, मैं सब छोड़कर घर बैठ जाऊंगी। इसने प्यार से कहा। पक्का? मैंने मुस्कुरा कर पूछा। हाँ पक्का परामस। इसने मेरा हाथ नरमी से दबाकर कहा। चलो फिर सुबह ही बात करता हूँ खाला से। मैंने शोखी दिखाई। ओवो हेलो, जनाब आपका क्या ख्याल है? वो ऐसे ही मेरा हाथ तुम्हारे हाथ में दे देंगी। इससे पहले तुम्हें एक अच्छी पोस्ट पे काम करना है। जिस दिन तुम अच्छी नौकरी पे खड़े हो गए, इस दिन तुम्हारे कहे बना ही वो मुझे तुम्हारे नाम कर देंगी। भोले मियाँ, पहले पढ़ाई, फिर नौकरी, फिर कुछ और सोचना। इसने मेरे सर पे हल्की सी धप लगाई। मेरी सारी शोखी हुआ हो गई। हम्मम इसका मतलब इंतज़ार, इंतज़ार और इंतज़ार। मैंने मुंह बनाया, चलो जल्दी से चाय पियो और ज़्यादा ज़्यादा पढ़ो। इसने मुझे कप थमा दिया। मैं छोटे छोटे सिप लेने लगा। वो भी मेरा साथ दे रही थी। इंजीनियरिंग की पढ़ाई बहुत मुश्किल होती है क्या? इसने मेरी एक किताब की वरक गर्दानी करते हुए पूछा। हाँ होती तो है, पर इतनी भी नहीं। मैंने अपनी किताब से नज़रें हटाए बना ही कहा। साथ ही रजिस्टर पे अहम पॉइंट नोट करने लगा। फैजी, इसकी दबी दबी चीख सुनाई दी। हम मैंने अगला पॉइंट लिखकर इसकी तरफ देखा। मोटी मोटी आंखों में मोटे मोटे आंसू। क्या हवा है राबी? मैंने परेशान होकर पूछा। इसने किताब मेरे सामने कर दी जिसके एक कोने पे आमना का नंबर लिखा था। मेरे चेहरे का रंग उड़ गया। हलक इतना खुश्क हो गया कि कांटे चुभने लगे। कौन है ये? इस बार इसकी आवाज़ कदरे बुलंद हो गई। मैंने लब खोले पर कुछ कह ना सका। वो किताब मेरे मुंह पे मार कर रोती हुई चली गई और इसके पीछे मैंने पेशानी पे आया पसीना अपनी आस्तीन से साफ किया। Underscore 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 underscore. कोई काम करने को दिल नहीं चाह रहा था। लेक्चर भी गायब दिमागी से अटेंड किया। क्लास के बाद सब कैंटीन में आ बैठे खुश गपपीवा में मसरूफ़ थे। मैं उन सब के दरमियान होता हवा भी वहाँ ना था। बिलाल बहाने से मुझे दूर ले गया। क्या बात है फैज़ान, मैं देख रहा हूँ कि तुम दो दिन से बहुत चुप चुप से हो। घर में सब खैरियत है ना? तुम्हारी खाला जान? इसने तशवीश से पूछा। हाँ वो ठीक हैं, पर मैं कहते कहते झिझक गया। क्या बात है, क्या अपने दोस्त से शर नहीं करोगे? इसने अपनायत से मेरा कंधा थपथपा कर कहा। इसकी अपनायत ने मुझे हिम्मत दी और मैंने वो किताब आमना का नंबर इसके सामने खोल कर रख दिया। इसकी आंखों में सवाल उभरा, ये क्या है यार? पता नहीं किसका नंबर है और किसने मेरी किताब पे लिख दिया। घर वाले मुझसे खफा हैं। मैंने दानिस्ता राबी का जिक्र नहीं किया। कसम से मैं तो आमना को जानता भा ये नहीं। बैठे बिठाए एक आफत मेरे गले पड़ गई। बिलाल ने एक जानदार कहकहा लगाया, यार ये आफत तेरे नहीं मेरे गले पड़ी है। ये एम बैचलर ऑफ आर्ट्स वाली आमना का नंबर है। दिखाई तो थी तुझे, याद नहीं। बड़ी मुश्किल से नंबर डाल यने पे राजी हुई। मेरे पास कोई चीज़ ना थी तो तेरी किताब पे ही लिख दिया। सूरी तुझे बताना भूल गया। इसने माजरत की। यार तो भी ना। दिल चाहा कि उसी वक्त इसका गला घूंट दूं।
चलो जो हुआ सो हुआ, एक मुअम्मा तो हल हुआ। मैंने वहीं से बाइक पकड़ी और मार्केट की तरफ चल पड़ा। बिलाल आवाज़ें ही देता रह गया। राबी के लिए कार्ड और फूल लिया, साथ में इसकी पसंदीदा चॉकलेट। स्कूल से छुट्टी का वक्त होने वाला था। स्कूल पहुंचा और इसे वक्त से पहले छुट्टी लेने को कहा। वो मुझसे खफा थी पर मेरी बात ना मानकर किसी को तमाशा नहीं दिखाना चाहती थी, सो आधा घंटा पहले ही छुट्टी लेकर बाहर निकल आई। मैं इसे काफ़ी शॉप पे ले गया, काफ़ी का ऑर्डर किया और इसके सामने बैठकर उसे अपनी आंखों में कैद करने लगा। फुल कार्ड सामने मेज़ पे रखा हुआ था। क्यों लाए हो मुझे यहाँ? इसने नरूठेपन से कहा। मैंने कार्ड और फूल इसकी तरफ बढ़ा दिए, जिसे उसने लापरवाही से साइड पे कर दिया। इस सब का मतलब सॉरी, मैंने मुख्तसरा कहा। बेवफाई के लिए माफ़ी नहीं होती मिस्टर फैज़ान, इसने लफ्ज़ चबा कर कहा। हमेशा से फैज़ी कहने वाली ने आज अजनबीत से मिस्टर फैज़ान कहा तो दिल पे गहरी चोट पड़ी। काफ़ी आ चुकी। मैंने जेब से सुफूफ की पुड़िया निकाल कर अपनी काफ़ी में मिला लिया। ये किया था? इसने तेज़ मगर आहिस्ता लहजे में पूछा। जहर। मेरे कहने पे इसकी आंखें खौफ से फैल सी गईं। पागल मत बनो, और तुम क्या समझते हो तुम्हारी इस हरकत से खौफजदा होकर मैं तुम्हें मुआफ़ कर दूंगी? कभी नहीं, समझे तुम? मुझे वार्निंग दी गई। नहीं, मैंने ये इसलिए डाला है कि तुम मेरी बात तवज्जो से सुनो। बात सुने बना छोड़ कर जाने की गलती मत करो, इसलिए डाला है। मैंने भी दौबदो धमकी दी। फोटो क्या कहना है? वो सीधी हो बैठी। मैं मुस्कुरा दिया कि तीर ठीक निशाने पे बैठा था। तुम अभी आमना का नंबर मिलाओ और इससे पूछो कि वो फैज़ा नून को जानती है कि नहीं, और ये भी पूछना कि बिलाल कौन है। आमना मेरी नहीं बिलाल की दोस्त है और इस कमीने ने इसका नंबर गलती से मेरी किताब में लिख डाला। राबी अपने दिल से पूछो, बचपन से आज तक एक सिर्फ तुम्हें चाहने वाला और तुम्हारी खुशी की खातिर अपनी खुशियों को पसपुश्त डालने वाला फैज़ी बेवफा हो सकता है। दो दिन मैंने किस अजियत में गुजारे ये तुम नहीं समझ सकती। मर्द इतनी जल्दी मोहब्बत में गिरफ्तार नहीं होता जितनी जल्दी औरत, और अगर मर्द सच्ची मोहब्बत कर ले तो फिर सारी ज़िंदगी उसी औरत का रहता है। अगर मर्द किसी औरत के लिए रो दे तो समझ जाओ कि इसके बाद किसी का नहीं हो सकता। मेरी आंखों से दो मोती टूट कर गिरे। नमी इसकी आंखों में भी उतर आई थी। अगर कभी तुमने बेवफाई का सोचा भी तो ये काफ़ी मैंने कभी तुम्हें खबर भी ना होगी। मेरी काफ़ी को अपने आगे रखते हुए मेरी आंखों में झांक कर कहा, ये फैज़ी जीता भी तुम्हारे लिए है और मरते वक्त भी तुम्हारा ही होगा। मैंने मुस्कुरा कर कहा। वो भी मुस्कुरा दी और मेरे दिए हुए गुलाब की खुशबू से लुत्फ़अंदोज़ होने लगी।
काफ़ी साइड पे करके हम दोनों चॉकलेट शेयर करने लगे। वो सुबह स्कूल जाती और शाम में ए मी में की क्लास अटेंड करती। घर अब किसी हद तक खाला ने संभाल लिया था। रात का खाना राबी ही तैयार करती थी। मैं भी इम्तिहान में मसरूफ़ हो गया। अल्लाह अल्लाह करके पेपर्स से फारिग हो गया। अब कुछ असाइनमेंट और प्रोजेक्ट पे काम करना बाकी था। मैं बिलाल और कुछ दूसरे दोस्तों के साथ मसरूफ़ रहने लगा। फिर वो दिन भी आया जब मैं बिल्कुल फ्री हो गया। बस अब रिजल्ट का इंतज़ार रहने लगा था कि जल्द अज जल्द रिजल्ट आ जाए और मुझे अच्छी सी कंपनी में नौकरी मिल जाए। दिन रात अब मुस्तकबिल के खूबसूरत सपन मेरी आंखों के सामने नाचते फिरते और मैं खुश होता रहता। मेरा रिजल्ट आ गया, बहुत शानदार हमेशा की तरह। खाला और राबी की खुशी का कोई ठिकाना ना था। मैं तो जैसे हवाओं में उड़ने लगा था। खूब मिठाई खाई और खिलाई गई। अगले दिन से ही मैं सीवी लेकर निकल पड़ा। बहुत सी कंपनियों में सीवी दे आया। महीना भर हो चला था, किसी तरफ से कोई कॉल नहीं आई थी। खाल हे रोज़ पूछती थीं और मैं धीरे से नफ़ी में सर हिला देता। वो उम्मीद दिलाकर अपने कामों में लग जाती। बिलाल अपने बाबा की कंपनी में ही इनका हाथ बटाने लगा था। दो दोस्त बैरून मुल्क सुधार गए। अहमर भी मेरी तरह इंतज़ार की सख्ती झेल रहा था। राबी के इम्तिहानात शुरू हुए तो स्कूल से छुट्टी ले ली। अब मेरा काम उसे पिक एंड ड्रॉप और घर के सौदा सुलफ लाना ही था। बहुत जगह इंटरव्यू भी दिए, सब कॉल बैक का कहकर भूल जाते। ओ रे मैं इंतज़ार की सूली पे ही लटका रह जाता। छः माह होने को आ रहे थे मुझे यूं फारिग फिरते हुए। मेरे सारे ख्वाब आहिस्ता आहिस्ता दम छोड़ रहे थे। अहमर ने तंग आकर दुकान खोल ली थी, जहां वो पुराने फ्रिज, एयर कंडीशनिंग वगैरह ठीक किया करता। वो इससे ज़्यादा वक्त ज़ाया ना कर सकता था। ये थे हमारे मुल्क के हालात के एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर एक छोटी सी वर्कशॉप चलाने पे मजबूर था, जिसे इतने साल किताबों के साथ मगज़मारी करने और ढेर सारा पैसा लौटाने के बाद ढंग की नौकरी भी ना मिल सकी थी। मुझे एक छोटी सी नौकरी की ऑफर हुई, पर मेरी अना ने मुझे बाज रखा कि यूनिवर्सिटी का टॉपर दस हज़ार की नौकरी करेगा। नहीं, ये नहीं हो सकता। अपने ज़रूरी खर्चे पूरे करने के लिए मैंने एक दो ट्यूशन पकड़ ली थी। बहुत सब्र और हौसला से ये वक्त काट रहा था। खाला ने भी अब तसल्ली देना छोड़ दिया था। इन्हें चुप सी लग गई थी। राबी को भी समझ ना आता था कि मेरा हौसला बढ़ाए तो कैसे बढ़ाए। सो खामोश ही रहती। अब तो कोई प्यार भरी बात करते भी डर लगता कि जाने हमारे साथ किस्मत अब कौन सा खेल खेलने वाली है। नौकरी होगी तो रिश्ता मिलेगा ना। एक दिन ट्यूशन पढ़ा करवा पस आया तो खाला बीना को दरवाजे से बाहर निकलते देखा। खाला बीना रिश्ते करवाया करती थीं। इन्हें अपने घर में देखकर एक धचका लगा था। अंदर आया तो घर में मौत का सा सुकून था। क्या हवा है? खाला बीना क्यों आ ये थी? ये पूछने का मुझ में हौसला ना था। सीधा अपने कमरे में चला आया। कुछ देर बाद खाला ने दरवाजे पे दस्तक दी। जी आ जाएं, मैंने बिस्तर पे सीधे होते हुए कहा। वो धीरे धीरे चलते हुए मेरे बिस्तर के काफ रेब आ गईं। इस लम्हे वो बहुत थकी हुई लग रही थीं।
जैसे मीलों की मसाफत पैदल तय करके आई हूँ। मैंने इन्हें अपने पास बैठा लिया और उनके बोलने का इंतज़ार करने लगा। ज़रूरी नहीं कि सब ख्वाब पूरे भी हो जाए। नून हुन्ना, ज़रूरी नहीं कि सब कुछ हमारे प्लान के मुताबिक हो। अल्लाह के प्लान हम इंसानों के प्लान से बेहतर होते हैं। जब कोई राह सुझाई ना दे तो खुद को वक्त के धारे में छोड़ दिया जाता है, लेकिन सारी ज़िंदगी बेहतर वक्त के इंतज़ार में नहीं बिताई जा सकती। कुछ काम करने पड़ते हैं कि अगर देर हो जाए तो कभी कभी बहुत ज़्यादा देर हो जाया करती है और फिर सिवाय पछतावे के कुछ हाथ नहीं आता। मैंने भी आज बहन बीना को एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी से आज़ाद होने के लिए बुलाया था। मैंने राबी के लिए जो सोचा था शायद ठीक नहीं सोचा था। खाला जो अब तक सर झुकाए बोल रही थीं, ने नज़रें उठाकर मेरी तरफ देखा। मैं बुत बना इन्हें ही तक रहा था। वो काफ या कहने जा रही है मैं समझ रहा था, पर इनका बोलना भी ज़रूरी था। मेरी पथराई आंखों ने इन्हें नज़रें झुकाने पे मजबूर कर दिया था। राबी के लिए दो रिश्ते आए हैं। एक साथ वाले मोहल्ले का है, किराने की दुकान चलाता है, बैचलर ऑफ आर्ट्स पास है, घर बार अपना है। दूसरा समंदर पार का है, वहाँ अपना बिजनेस है, शायद कोई रेस्टोरेंट चलाता है, सारी फैमिली वहीं है। बहू पाकिस्तान की चाहते हैं पर पढ़ी लिखी हो। दो तस्वीरें मेरी तरफ बढ़ अलिफ दी गईं। मैंने थामना चाही पर हाथों ने साथ ना दिया। खाला ने मेरे सामने रख दी। उम्मीद है तुम अच्छा मशवरा दोगे। वैसे मेरी ख्वाहिश है कि वो समंदर पार चली जाए। सारी ज़िंदगी मेरी बच्ची ने जिन महरूमियों को ज यला है, मैं चाहती हूँ उनका इजाला हो जाए। जो खुशियाँ और आसाइशें मैं इसे नहीं दे सकी वो उसे अब ज़रूर मिलनी चाहिए। वहाँ चली जाएगी तो एक तो पर आसाइश ज़िंदगी मयस्सर आ जाएगी, सब महरूमियाँ दूर हो जाएंगी। रोब ये पैसे की तंगी की वजह से जो शौक़ पूरे ना कर पाई, अब जी भर कर अरमान निकाल सकेगी। दूसरा ये कि कहते कहते खाला खामोश हो गईं, पर मैं इनकी बात बिन कहे ही समझ गया। दूसरा यही कि खाला का ख्याल था कि वो दूर चली जाएगी तो हम नॉर्मल ज़िंदगी जी पाएंगे, एक दूसरे की नज़रों के सामने रहे तो कभी भी अपने घर नहीं बसा पाएंगे। खाला की बात में कितना दम था ये कोई भी नहीं यकीन से नहीं कह सकता था। चलो सुबह ते मीम से मिलती हूँ, तुम भी सोच विचार करो, आखिर राबी तुम्हारी भी कुछ लगती है। खाला उठकर चली गईं। राबी मेरी क्या लगती है, वो मेरे लिए क्या है, ये आपको अंदाज़ा होता तो आप कभी भी मुझसे ये बात ना करते खाला जान। मैं सिर्फ बुड़बड़ा कर रह गया। कपकपाते हाथों से दोनों तस्वीरें उठाएं। एक में एक आम सा लड़का खड़ा मुस्कुरा रहा था, जबकि दूसरी में एक हैंडसम सा मर्द सोफे पे विराजमान था। बहुत पर कशिश शख्सियत का मालिक। इसे देख दो चश्मे ही अंदाज़ा हो गया था कि यही है वो दौलतमंद शख्स जिसके हाथों खाला मुझे जिंदा दरगोर करने का सोच रही हैं। मुझे यूं ही बैठे बैठे रात हो गई। मैं बाहर नहीं निकला, बस बैठा अपनी नाकाम मोहब्बत का सोग मनाता रहा। मुझे बाहर से राबी के ऊंचा ऊंचा बोलने की आवाज़ें सुनाई दी।
फिर खाला को भी गुस्सा करते सुना। मैं बाहर निकल आया। मैं तुम्हारी माँ हूँ, तुम्हारे लिए तुमसे बेहतर सोच सकती हूँ, समझी तुम? मैं मजबूर थी, तुम्हें सारी ज़िंदगी वो आसाइशें नहीं दे सकी जिनकी तुम हकदार थी, पर अब तुम्हारी बेवकूफ़ी की वजह से तुम्हें बाकी की ज़िंदगी भी तरसने के लिए नहीं छोड़ सकती। वो तुम्हें खुशहाल ज़िंदगी नहीं दे सकता, तुम इससे भी बदतर ज़िंदगी जियोगी जैसी कि गुजार चुकी हो। साल भर वो चला, उसे नौकरी नहीं मिली और जाने कब तक ना मिले। खाला नश्तर पे नश्तर चला रही थी। मैं प्यार करती हूँ इससे। चटाखा एक ज़ोरदार थप्पड़ राबी के गालों पे पड़ा था और छनाके से मेरे सीने में कुछ टूटा और गरम गरम सयाल जो कि पहले ही मेरे गालों पे बह रहा था मजीद तेज़ी से बहने लगा था। ज़िंदगी सिर्फ प्यार के सहारे नहीं गुजारी जा सकती। खाली पीठ तो मोहब्बत भी नहीं होती। पीठ भरने के लिए रोटी की ज़रूरत पड़ती है। मोहब्बत के डायलाग से भी कभी पीठ भरा है? नादान लड़की। खाला ने इसकी अकल पे मातम किया। वो अपने गाल पे हाथ रखे शिकायती नज़रों से माँ को देख रही थी। देखती हूँ कैसे करत ये हैं आप किसी और से मेरी शादी। वो धमकी देकर पैर पटकती हुई अपने कमरे में घुस गई। जाते जाते एक खफा सी निगाह मुझ पे भी डाल गई। इसका खफा होना बनता था। मैं जो इससे सच्ची मोहब्बत का दावेदार था, खाला से एक बार भी मिन्नत नहीं की, कभी ढके छपे लफ्ज़ों में भी इसका हाथ मांगने की जुरात ना की। और तो और वो मेरे हाथ में तस्वीर थमा आए और मैंने एहतजाज तक ना किया। सारी रात आंखों में काट दी और मुझे यकीन है कि इस रात कोई भी ना सोया होगा। सुबह दस बजे तक कमरे से ना निकला कि किसी का सामना करने का हौसला था ना मन। बिलाल का फ़ोन आ गया, यार अंकल खालिद की कंपनी में वैकेंसी आई है, तुम आज ही आ जाओ, मैंने उनसे तुम्हारी बात की है। ओके कहकर मैं तैयार होने के लिए उठ गया। बिलाल से भी नौकरी के लिए कह रखा था। इसके अपने बाबा की कंपनी में कोई वैकेंसी ना निकल सकी थी और जो लोग काम कर रहे थे वो कम वाओ बेश पे नदरा बीस साल पुराने थे, उन्हें हटाकर भी कोई जगह नहीं बनाई जा सकती थी। बिलाल ने बहुत माजरत की थी, पर वादा किया था कि कहीं ना कहीं बंदोबस्त ज़रूर कर देगा। मुझे उम्मीद थी कि अगर नौकरी लग गई तो मैं खे इलाह से बात करने के काबिल हो जाऊंगा। अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा था, अभी इसकी बात पक्की नहीं हुई थी। तैयार होकर बाहर निकला। कोशिश थी कि किसी से सामना ना हो। बाइक पे बैठा ही था कि खाला ने आवाज़ दे डाली, फैजी बात सुनो मेरी, कहाँ जा रहे हो? इंटरव्यू देने। मैंने मुख्तसरा कहा, वो तो एक साल से दे रहे हो, आज कौन सा तीर मार लेना है तुमने? यहाँ आकर मेरी बात सुनो, मेरी बात ज़्यादा ज़रूरी है। खाला ज़्यादा ही तल्ख हो गईं। वाकई ठीक कह रही थीं। मैंने एक साल में किया कर लिया था जो आज कर लेना था।
मैं इनके पास जाकर सर झुका कर बैठ गया। बना किसी कसूर के मैं मुजरिम बना बैठा था। बचपन से अब तक मैंने कैसे तुझे सुन भाला, पाला, पढ़ाया लिखाया, हर तरह से ख्याल रखा। तुझे अंदाज़ा है ना, अपनी जवानी तुम दोनों पे वार दी। मेहनत कर कर के खुद को मुस्तकिल बीमार कर लिया। तुम सुन रहे हो ना? मेरी मुसलसल खामोशी शायद खाला को चुभ रही थी। मैंने इस बात में सर हिला दिया। वो तो पागल है, नादान है। उम्मीद है कि तुम मेरी बात समझ गए होगे। हर माँ को औलाद के बेहतर मुस्तकबिल की फ़िक्र होती है और इसके लिए फ़ैसला करने का हक भी। मैंने जो फैसला किया है, आज इसे बुरा लग रहा है, पर एक दिन वो खुद इतराफ़ करेगी कि वाकई इसकी माँ इसके लिए बेहतर फैसला कर गई। मुझे इसकी जुदाई भी सहनी पड़ेगी, पर मैं इसकी बेहतरी के लिए ये अजाब भी झेल लूँगी। बस तुम मेरा एक काम कर दो, फिर समझो तुम मेरे एहसानों से आज़ाद हो गए। आज तक तुम पे लौटाया ही लौटाया है, आज कुछ मांगने लगी हूँ। खाला असल मौक़िफ़ की तरफ आ गईं। वो कल रात से कमरे में बंद है, रात भी कुछ नहीं खाया, अभी भी भूखी बैठी है। तुम जाओ, एक तो उसे नाश्ता करवा दो, दूसरा उसे निकाह के लिए राज़ी करो। दूसरी बात के तो जैसे मेरी जान ही निकाल दी। काश खाला ने मुझे खुदकुशी का हुक्म दे दिया होता, पर यह काम ना कहा होता। जब मुझे शश वाओ पंज में देखा तो एक बार फिर से अपने एहसानात जता डाले और इनका बदला मांग लिया। मैं चारू ना चार उठा। नाश्ता कहाँ है? मैंने खुश्क होते गले से बमुश्किल पूछा। वो सामने ट्रे रखा है, तुम भी कर लेना। गोया मुझ पे एक और एहसान किया गया। मैं खामोशी से ट्रे उठाकर राबी के कमरे की तरफ बढ़ गया। हाथों की कपकपी में शिद्दत आने लगी। खाला मेरी हालत समझ रही थी, शायद उसी लिए उठकर अपने कमरे में चली गईं। राबी दरवाज़ा खोलो, राबी, राबी। मैंने दो तीन बार उसे पुकारा पर जवाब न दारिद। मुझे पता है तुम सुन रही हो। राबी देखो, तुम्हारे लिए नाश्ता लाया हूँ, दोनों साथ में करेंगे। काफ़ी अरसा हो गया साथ में नाश्ता नहीं किया हम दोनों ने। राबी दरवाज़ा खोलो, आज तुमसे बहुत सी बातें करनी हैं। मैं इसे बहलाने की कोशिश कर रहा था, पर अब लगता था कि वो बहलाओं नहीं आने वाली। मैं जिच सा होने लगा। राबी दरवाज़ा खोलो। मैंने उस बार दरवाज़ा ज़ोर से बजा डाला, वरना मैं तोड़ डालूंगा। कुछ लम्हे इंतज़ार किया पर हनूस खामोशी थी। राबी दरवाज़ा खोल दो, तुम्हें मेरी कसम, हमारी पाकीज़ा सच्ची मोहब्बत की कसम। मैंने आहिस्ता से कहकर रो देने को ही था कि दाल दरवाज़ा खल गया। वो यकीनन दरवाजे के इस पार खड़ी मुझे सुन रही थी। मैं आंसू छुपा कर मुस्कुराता हुआ अंदर दाखिल हुआ। आओ नाश्ता करते हैं। वो मुझे आंखें फाड़े देख रही थी कि इतना कुछ हो गया और ये शख्स मुस्कुरा रहा। अलिफ है, इसे कैसे बताता कि मुस्कुराना मेरी मजबूरी है, किसी के एहसानों का बदला भी तो चुकाना है। हम दोनों ने नाश्ता किया। मैं मुस्कुराता रहा और वो मेरी अकल पे अफसुर्दा। नाश्ता कर चुके तो मैंने ट्रे एक तरफ सरका दी। इसका हाथ अपने हाथों में ले लिया। कितनी ही देर इसकी लकीरों में अपना आप ढूंढता रहा। जब कुछ ना मिला तो असल मुद्दा की तरफ आया। राबी खाला जो सोच रही हैं, जो वो चाहती हैं वो तुम्हारे हक में हर तरह से बेहतर है।
मैंने बहुत सोचा, सारी रात जाग कर सोचा, मुझे तुम्हारी खुशी और खुशहाली मकसूद है और मेरे साथ तुम्हें ससक ससक कर जीना पड़ेगा। हम ऐसी ज़िंदगी ना जी पाए जैसा हमने सोच रखा है तो बहुत मसले होंगे। हमारे दरमियान नून दूरियां जन्म ले लेंगी और ये मोहब्बत नफ़रत का रूप धार लेगी। बताओ क्या फिर वो नफ़रत झेली जाएगी हमसे? मैंने इसकी आंखों में झांक कर पूछा। इसकी आंखें छलकने को तैयार थीं। इसे मुझसे ऐसी बातों की उम्मीद ना थी। बेहतर यही है कि हम दोनों शराफत से अपनी अपनी मोहब्बत से दस्तबरदार हो जाएं और अपने अपने हिस्से की खुशियां तलाशते हुए आगे बढ़ जाएं। मुझे यकीन है कि शादी करके जब तुम चली जाओगी, अपना घर बसा लोगा, ये शौहर और बच्चों के साथ मसरूफ़ हो जाओगी। जब ज़माने भर की खुशियां और नेमतें तुम्हारे पास होंगी, तब तुम अपनी इस मोहब्बत पे हंसा करोगी और रब का लाख लाख शकर बजा लाया करोगी, अपनी माँ को दुआएं दिया करोगी जिसने तुम्हें कोई हमाकत नहीं करने दी। इसने अपना हाथ मेरे हाथों से छुड़ा लिया और ससकियां भरने लगी। दुआ करना कि मुझे भी जल्द ये एहसास हो जाए कि मुझे तुमसे मोहब्बत नहीं थी, ये सिर्फ जज्बातियत थी। एक साथ रहते हुए बस थोड़ा सा लगाव हो गया था। जहां रहो खुश रहो राबी, मैं कहकर उठाया था। इसकी ससकियों ने मेरा पीछा किया था। मैं भी कमरे में आकर दिल खोल कर रोया था। मुझे अपने चेहरे पे नमी का एहसास सीन हुआ तो उठ बैठा। तकिया पूरी तरह भीग चुका था और चेहरा आंसुओं से तर था। सर में हल्का हल्का दर्द महसूस हो रहा था। सोचा चाय बनाकर पी ली जाए। मैं किचन की तरफ चल दिया। चाय के सिप लेता हुआ बालकोनी में आ खड़ा हुआ। दूर कहीं फजर की अजान हो रही थी। मैं राबी के मुतालिक सोचने लगा, जाने अब कैसी हो गई होगी, शायद थोड़ी मोटी, पता नहीं कितने बच्चे हो चुके होंगे। इसने ये तो बताया ही नहीं कि अकेली आ रही है कि फैमिली साथ होगी। जीन्स पहने, काला चश्मा लगाए, एक मॉडर्न सी राबी मेरे तसव्वुर में चली आई। मैं हंस दिया। Underscore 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 underscore. Flight को आए एक घंटा से ज़्यादा वक्त हो चला था, पर वो अभी तक बाहर नहीं निकली थी। मैं वक्त से भी घंटा भर पहले आ पहुंचा था। वक्त था कि गुजर ही नहीं रहा था और अब जबकि वक्त तो गुजर गया पर वो आने का नाम नहीं ले रही थी। कितने ही लोग मेरे पास से गुजर गुजर कर जा रहे थे। मेरी नज़र black jeans, T shirt, high heel और ग्लासेस को ढूंढ रही थी। ब्लैक इसका फेवरेट कलर था। यकीनन आज ब्लैक ड्रेस में ही होगी। मैं दिल ही दिल में सोच रहा था, एक चार साला स्टाइलिश सा लड़का, इसका बेटा इसके साथ होगा, पर वकार शख्सियत वॉल अलिफ इसका हिस्बनट सामान की टराली लिए चला आ रहा होगा। वो खुद पराम थामे हुए होगी जिसमें इसकी करली हैरस वाली दो साला गुड़िया बैठी ऊँघ रही होगी।
मैंने तसव्वुर की आंख से इसकी आमद का नक्शा खींचा। क्या मैं इस ये पहचान पाऊंगा? मैंने खुद से सवाल किया। वो आ क्यों नहीं रही? मैंने उकता कर सरगोशी की। किसी ने मेरे कंधे पे हाथ रखा। मैं जो अपनी ही दुनिया में मगन था उछल ही पड़ा, गोया कोई बिजली की तार छू गई हो। सामने एक सियाह अबाया में छपी मखलूक खड़ी थी। इसने इस हद तक खुद को छुपा रखा था कि इसकी आंखें भी ठीक से दिखाई नहीं दे रही थीं। आप कौन? मेरी आंखों में सवाल उभरा। राबी, इसने आहिस्ता से कहा। जी मैं राबी को ही लेने आया हूँ। क्या आपको मालूम है कि वो कहाँ रह गई है? मैं तीन घंटे से यहाँ खड़ा हूँ और वो है कि गायब। हद कर दी वैसे। मैंने गिला किया। मैं राबी हूँ। फैजी, उसने अपने मखसूस अंदाज में मेरे कंधे पे धपा मारा तो मैं सकते में आ गया। इसे ऊपर से नीचे तक घोरा। ये राबी कैसे हो सकती है? मैंने दिल ही दिल में इसकी बात की नफ़ी करनी चाहिए, पर आवाज़ वही थी, मेरी राबी जैसी सुरीली आवाज़, और कंधे पे मारने का अंदाज भी वही। मैं अक्सर इसकी इस आदत से चुड़ जाया करता। राबी, तुम तुम कनाडा गई थी कि सऊदी अरब? मैंने इसे छेड़ना चाहा। अब चलें, इसने रोखे से कहा। शायद मेरा मजाक उसे अच्छा नहीं लगा। मैं इधर इधर निगाह दौड़ाने लगा। क्या देख रहे हो? इसने हैरत से पूछा। तुम्हारा सामान, तुम्हारी फैमिली। सामान ये रहा, उसने एक छोटे बैग की तरफ इशारा करके कहा, और फैमिली नहीं है। कहकर वो बाहर की तरफ चल पड़ी। मुझे इसकी बात काफ़ी अजीब लगी। इसके पीछे भागा। टैक्सी कहाँ है? इसने बाहर निकलकर इधर इधर देखते हुए पूछा। कौन सी टैक्सी? मुझे हैरत हुई। क्या तुम कहीं अपनी फटीचर बाइक पे तो नहीं आ गा ए मुझे लेने? देखो बाइक पे बैठे अरसा बीत चुका, अब तो खुद को नहीं संभाल पाऊंगी, और ये बैग कौन पकड़ेगा? सूरी फैजी में तुम्हारे साथ नहीं जा सकती। अब तो इस बाइक की हालत मजीद नाजुक हो चुकी होगी। मुझे टैक्सी ले दो, वो हाथ उठाकर बोली। ओवो हेलो मैडम, गाड़ी लाया हूँ आपके लिए। इसे चाबी दिखा कर कहा। मेरी नए मॉडल की चमकती हुई कार देखकर इसकी भनवी चढ़ गई। बिलाल से मांग कर लाए हो? इसने कार में बैठते हुए पूछा। मैंने कोई जवाब ना दिया, बस होले से मुस्कुरा दिया। अभी तक फारिग ही हो कि कोई काम धंधा भी करते हो? इसने शीशे से बाहर देखते हुए ही पूछा। जाने उसने वाकई तनज़ किया था या मुझे महसूस हुआ था। नौकरी करता हूँ एक मल्टी नेशनल कंपनी में। इसने रुख मोड़कर मेरी तरफ देखा, जैसे मेरे कहे पे यकीन ना आया हो। कॉल उसी दिन आ गई थी जिस दिन तुम पियादेस सुधारी थी। और ये कार भी मेरी अपनी है, मेहनत की कम आई की। मैंने इसकी आंखों के गोशे नम होते हुए देखे। अब वो सपाट चेहरा लिए विंडो स्क्रीन के पार जाने की देख रही थी। वैसे तुम खासी कंजूस हो गई हो। खैर कंजूस तो तुम पहले भी थी, पर आज तो हद ही कर दी। पाँच छः साल बाद लौटी हो और लाई किया हो एक छोटा सा बैग। कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। बंदा कोई छोटा मोटा गिफ्ट ही ले आता है अपनों के लिए।
मैंने माहौल की संजीदगी को मटाने की खातिर इसे छेड़ा। एक फीकी सी मुस्कुराहट इसके लबों पे जाहिर हुई। किसी और के लिए तो नहीं, पर तुम्हारे लिए एक तोहफा लाई हूँ। जाने तुम्हें पसंद आएगा भी कि नहीं। इसने बुझे से लहजे में कहा, तुम लाओ और मुझे पसंद ना आए ये भला कैसे हो सकता है। मेरी ज़बान से फिसला। फिर एहसास हुआ कि अब मुझे इससे ऐसे बात नहीं करनी चाहिए। बाय the वे, ये तो बताओ तुम अकेली क्यों आई हो? बच्चे कहाँ हैं तुम्हारे? वो क्यों नहीं आए? मैंने लफ्ज़ वो पे खासा जोर दिया। वाओ, यसे हद है, कितनी लापरवाह माँ हो तुम। इतने छोटे बच्चों को यूं छोड़ आई हो, कैसे रहेंगे वो तुम्हारे बगैर? साथ ले आती तो तुम्हारा किया जाना था। ज़रूर संभालने के झंझट से बचने के लिए तुमने ये ओछी हरकत की है। साथ ले आती, मैं खुद देखभाल कर लेता इनकी। आखिर हमारा भी कुछ हक है उन पे। स्टॉप। मेरे मुसलसल बोलने पे राबी ने झुंझला कर कहा, अफफ कितना बोलने लगे हो तुम फैजी। इसकी पेशानी पे बल से पड़ने लगे। कौन से बे चे, किसके बचे? कोई बचे नहीं है मेरे। अकेली हूँ मैं तो अकेले ही आना था ना। कोई फैमिली नहीं है मेरी, किसी को नहीं रोता छोड़ कर आई। बेफिक्र रहो। राबी ने एक गहरी सांस खारिज की और सीट से पुश्त टिका कर आँख यह मौनद लें। इस लम्हे इसके चेहरे पे मुझे बरसों की थकान दिखाई दी, जैसे बड़ी मसाफत पैदल तय करके आई हो। मैं कार रोक चुका था। अब मेरा रुख घर की तरफ नहीं, करीबी रेस्टोरेंट की तरफ था। राबी, कार रेस्टोरेंट के सामने रोक कर मैंने इसे आवाज़ दी। इसने आंखें खोल दी। बाहर घर ना देखकर इसकी सवालिया निगाहें मेरी तरफ उठी। सोचा लंच करते चलें। मैं मनमनाया। वो खामोशी से उतर गई। इसके पर्दे का ख्याल करते हुए मैंने एक तरफ टेबल लिया। यहाँ हर आते जाते की नज़र नहीं पड़ती थी। राबी सर झुकाए बैठी थी। क्या लोगी? मैंने मेन्यू इसकी तरफ बढ़ाते हुए पूछा। जो मर्जी मंगवा लो, अब तो अपनी मर्जी का खाने की आदत ही नहीं रही। इस ने टेबल की सतह पर गायबाना कुछ लिखते हुए कहा। मैंने खुद ही ऑर्डर दे दिया। इसे चाइनीज़ पसंद था, सो आज उसे इसकी पसंद का चाइनीज़ खिलाने का सोचा। हालांकि मुझे कुछ ज़्यादा पसंद ना था, पर इसकी खुशी मेरे लिए हमेशा ही ही मुकद्दम रही थी। बस एक बार इसकी खुशी को पस पुश्त डालना पड़ा कि मुझे अपने ऊपर किए गए एहसानों का बदला चुकाना था और आज तक पछता रहा था। तुम सुनाओ, कैसी गुजर रही? शादी कर ली? कितने बच्चे हैं? वो अपने मूड को संभाल चुकी थी और अब मुस्कुरा कर पूछ रही थी। मैं जो अब तक उसे घूर रहा था, नकाब थोड़ा सरका लेने के बायस अब इसकी आंखें दिखाई देने लगी थीं। मैं उनमें खुद को तलाश करने की कोशिश कर रहा था। इसके सवाल पे संभल कर बैठ गया। किसी का दिल तोड़ा था, बस इसकी बददुआ है। तन्हाई की सज़ा काट रहा हूँ। मैंने इसकी आंखों में झांकते हुए कहा, कसम ले लो मैंने कभी तुम्हें बदा नहीं दी। वो बेसाख्ता कह गई। मैं मुस्कुरा दिया। मेरी छोड़ो, तुम सुनाओ, कैसी रही परदेस? मैं इसके आंसुओं की वजह जानने के लिए बेकरार था। खाना आ चुका। वो खामोशी से अपने लिए डालने लगी। मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया।
देना नहीं चाहती थी या शायद अल्फाज ढूंढ रही थी। मैं हनूज बैठा उसे तक रहा था। अम्मा कैसी हैं? इसने टालने को पूछा। पता नहीं, ठीक ही होंगी। बीस दिन हो गए, मिलने नहीं गया। मैंने सपाट लहजे में कहा। क्या मतलब, तुम अम्मा के साथ नहीं रहते? इसने परेशान होते हुए पूछा। नहीं, वो घर तुम्हारे जाने के अगले रोज़ ही छोड़ दिया था। एक रात ने ही मुझे ये समझा दिया था कि तुम्हारे बगैर वहाँ रहना मुमकिन नहीं। हर सौ तुम ही तुम नज़र आती थी। तुम्हारी आवाज़ें सारे घर में गूंजने लगी थीं। रात भर ऐसा लगता रहा कि तुम मुझे पुकार रही हो। तुम्हारी खुशबू ने मुझे घेर रखा था। बस फिर मेरी हिम्मत जवाब दे गई। अगर चंद रोज़ भी वहाँ रह जाता तो पागल हो जाता। मैंने घर छोड़ देने में ही आफियत जानी, और फिर वहाँ रहता तो खाला के मज़ीद एहसानों तले दब जाता। पहले ही उनके एहसानों की बहुत भारी कीमत चुकानी पड़ी थी। अब मज़ीद का मुतहम्मिल ना था। जाने फिर किस मोड़ पे वो सिला मांग लेती, और अब तो कुर्बान करने को मेरे पास कुछ बचा ही कहाँ था। मैंने गहरी सांस खारिज की और फिर से उसे घूरने लगा। आंसू इसके रुखसारों पे बह रहे थे और वो उनसे बेनियाज खाना शुरू कर चुकी था। ये और मैं वैसे ही हाथ पे ठोड़ी टकाए अपने सवाल के जवाब के इंतज़ार में बैठा था। इसने मेरी तरफ देखा, समझ गई कि मैं ऐसे नहीं टलने वाला। माँ ने एक विलन का किरदार निभाया, दो मोहब्बत करने वालों को ब्लैक मेल किया और मुस्तकबिल में फाकों से डराने की कोशिश की। खुदा गवाह है कि फाकों के डर से नहीं, मोहब्बत के तकाजे पूरे करने को हाँ की। तुम्हारे कहने पे हाँ कर दी। माँ का भरम रखना भी ज़रूरी था, जो भी कर रही थी। आखिर माँ तो थी ना। राबी ने आँख के किनारे से आंसू गिरने से पहले ही चुन लिया। सारा सफ़र रोती रही। तुम्हें पता है न मुझे अंग्रेज़ों के देश देखने का कितना शौक था। जहाज़ में बैठकर बाहर के नज़ारे करना मेरा ख्वाब था, पर सारा सफ़र रोती रही, तुम्हें पुकारती रही। एक बार भी शीशे के पार ना देख पाई कि मनाजिर धंधिला चुके थे। एयरपोर्ट पे मेरे इस्तकबाल के लिए ड्राइवर को भेजा गया था। तब मुझे पाकिस्तान में लड़की की रे खसती और इस्तकबाल के मनाजिर बहुत शिद्दत से याद आए। ये वक्त लड़की को सारी ज़िंदगी याद रहता है, और मेरी बदनसीबी के ना प्यार मिला ना इज्जत। लाल जोड़े में रुखसत होना चाहती थी, ना मिला। जिसके साथ रुखसत होना चाहती थी, ना मिला। नसीब अपना अपना। ड्राइवर के साथ घर आई। इसने बाहर से ही अंदर जाने का रास्ता दिखा दिया। मुझे लेने बाहर कोई नहीं आया। जैसे जैसे मेरे कदम दरवाजे की तरफ बढ़ रहे थे, दिल की धड़कन तेज से तेज होती जा रही थी। पसीने से तर हाथों से मैंने हैंडल घुमाया। अंदर कदम रखा तो कोई दिखाई नहीं दिया। मैं छोटे छोटे कदम उठाती आगे बढ़ने लगी। एक औरत कमरे से बाहर निकली तो मेरी तरफ चली आई। यू राबी? इसने जहन पे जोर देते हुए पूछा। मैं सिर्फ सर हिला पाई। ओवो कॉन्ग्रेचुलेशन, I am Jami ma'am, इसने पुरजोश होते हुए कहा। Let's come. वो मुझे एक तरफ ले गई। दरवाज़ा पे दस्तक दी। यस कम उन, अंदर से आवाज़ आई। अलिफ नदर दाखिल हुए तो एक शख्स सोफे पे विराजमान कोई इंग्लिश फिल्म देख रहा था।
नाइट बल्ब ने कमरे का माहौल ख्वाबनाक बना रखा था। ये कमरा अच्छा खासा बड़ा था। कमरे के दो हिस्से थे, एक तरफ बेड, ड्रेसिंग, अलमारी और दूसरे हिस्से ये में सोफे, मेज़ और दीवार पे आवेज़ां बड़ी सी एलसीडी, फर्नीचर, डेकोरेशन, हर चीज़ से इमारत झलक रही थी। मेरी सास ने स्विच ऑन किया तो कमरा रोशनी में नहा गया। जमी लीटस सी राबी अजहीर रोशनी में इसका चेहरा देख अलिफ तो पता चला कि वो जमील नवाज था। बहुत रोशन चेहरा, पर वकार शख्सियत, बिल्कुल एक शहजादे सा। तुमसे मोहब्बत न हुई होती तो उसे पहली ही नज़र में दिल दे बैठती, राबी ने मुस्कुरा कर कहा। इस लम्हे इसकी मुस्कुराहट जहर लगी और मैं बेचैनी से करूट बदल गया। सासू माँ मुझे वहां छोड़ कर चल दी। मैं घबराहट के मारे वहीं दरवाजे के पास खड़ी रही। सब बहुत अजीब लग रहा था। आ जाओ, वहां क्यों खड़ी हो? जमील ने बहुत शाइस्तगी से कहा। मैं बे थी सोफे पे बैठ गई। हलक यकदम खुश्क हो गया। प्यास से कांटे चबने लगे। अजीब लोग हैं, पानी भी नहीं पूछा। इतना लंबा सफ़र करके आई हूँ। मैं सर झुकाए कुड़ने लगी। थोड़ी देर बाद मेरा सामान भी कमरे में आ गया और खाने की ट्रे भी। मैं चेंज करने चली गई। वापस आई तो मुलाजिम एक बर्तन में जमील के हाथ धुला रहा था। मुझे अमीरी का ये अंदाज भी बहुत अजीब लगा। दोनों ने एक साथ खाना खाया। खाने के बाद मेरा हाथ अपने हाथों में लेकर बैठ गया। कैसा रहा सफ़र? इसने उसी तरह सर झुकाए पूछा। ठीक, मैंने थूक निगलते हुए कहा। गुड, मेरा ख्याल है अब हमें एक दूसरे से कुछ ज़रूरी बातें कर लेनी चाहिए। इसने सपाट लहजे में कहा। मेरे बारे में तो आपको सब बता दिया गया होगा। उसकी इस बात पे मैंने हैरत से इसकी तरफ देखा। मुझे इसके बारे में सिवाय नाम के कुछ नहीं मालूम। मेरी आंखों में साफ लिखा था और वो पढ़ भी चुका था। फिर मैंने इसे किसी कश्मकश में मुब्तला देखा। Underscore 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 underscore. मेरे सवाल का जवाब अल्फाज में नहीं दे सका तो सोफे के पीछे से बैसाखी निकाल कर दिखाते हुए कहने लगा, ये है मेरी हकीकत। मेरी हालत ऐसी हो गई कि काटू तो लाम हो नहीं। मेरी नज़रें इसकी टांगों पे गड़ सी गईं। बज़ाहिर इतने मुकम्मल इंसान में इतनी बड़ी कमी। देखने में प्रिंस और बातचीत में भी शुगुफ्ता लहजा। किसी का भी दिल जीत सकता था। जिंदगी के अभी और जाने कितने इम्तिहान बाकी हैं। मेरे आसाब तन से गए। दिल चाहा कि हर शय को ठोकर मार कर चली जाऊं। जिंदगी की इस आजमाइश को झेलने से इनकार कर दूं। एक रोड एक्सीडेंट में मेरी टांगें ज़ाया हो गई थीं। जमील की आवाज़ की नमी ने मेरे सब इरादे मलियामेट कर दिए। मेरा गुस्सा हुआ हो गया। मैंने मम्मी को बहुत कहा था कि मुझे शादी नहीं करनी, पर वो नहीं माने।
वो माँ है ना, मुझे हंसता बिसता देखना चाहती थी। इन्होंने पाकिस्तान अपने रिश्तेदारों को लड़की देखने का कह दिया। वो जानती थी कि पाकिस्तानी लड़कियां रिश्ते निभाना जानती हैं, बहुत हौसला हिम्मत वाली होती हैं और कुर्बानी देने में उनका कोई सानी नहीं। जब मम्मी ने बताया कि रिश्ता तय कर दिया गया है, तुम्हारी तस्वीर देखी तो बस फिर मना नहीं कर पाया, लेकिन मम्मी को जोर दिया कि उसे मेरे बारे में सब कुछ बता दें। मैं अपनी खुशी की खातिर किसी मासूम पे जुल्म नहीं कर सकता। अगर वो खुशी से राज़ी हो जाए तो ठीक, नहीं तो। जमील ने रुककर अपने आंसू साफ किए, बात अधूरी छोड़ दी। इसने मेरा हाथ अपने हाथों में लेकर नरमी से दबाते हुए कहा कि मुझे नहीं मालूम कि आप क्या सोच रही हैं, लेकिन इल्तिजा है कि मेरे बारे में ठंडे दिल वाओ दिमाग से सोचेगा ज़रूर। जब तक आप अच्छी तरह से राज़ी नहीं हो जाती तब तक मैं दूसरे कमरे में शिफ्ट हो जाता हूँ। मैं ज़बरदस्ती का कायल नहीं, किसी की मजबूरी से फ़ायदा उठाना मेरा शेवा नहीं। इसने सर झुकाए हुए कहा और मेज़ पे हे पड़ी बेल बजा दी। चंद लम्हों में मुलाजिम इसके सामने हाथ बांधे खड़ा था। मुझे दूसरे कमरे में ले चलो। वो जा रहा था। मेरी आंखें बरस रही थीं। दिल चाहा कि उसे रोक लूं। मेरा दिल फैसला कर चुका था कि अब अपनी जिंदगी का कोई मकसद नहीं तो किसी की दिल की खुशी ही पूरी कर दी जाए, शायद रब यूं ही मुझसे राज़ी हो जाए। दिल चाहा कि उसे रोक लूं। फिर ख्याल आया कि इतनी जल्दबाजी भी अच्छी नहीं। खुद को रोक लिया, उसे जाने दिया। मी नून कमरे में टहलने लगी, अपने फैसले पे नज़र सानी करने लगी। वापसी का रास्ता भी सुझाई नहीं दे रहा था। वो रुकना भी इतना आसान ना था। एक अपाहिज के साथ सारी ज़िंदगी बिताने का फैसला बाद में मेरे लिए पछतावा भी बन सकता था। मैं जज्बाती होकर कोई फैसला नहीं कर सकती थी। टहल टहल कर मेरे पाँव शल होने लगे। पहले ही इतना सफ़र करके आई थी और आते ही इतनी बड़ी मुसीबत। सोचते सोचते दिमाग काम करना छोड़ गया। हलक में कांटे चुभने लगे। मैंने पानी के लिए इधर इधर निगाह दौड़ाई तो इतने बड़े कमरे में पानी था ही नहीं। कितने अजीब लोग हैं, मैंने ज़रा तलखी से सोचा। प्यास इस कदर थी कि मुझे बाहर निकलना पड़ा, जो कि मैं नहीं चाहती था। ये खैर मैं बाहर आई, धीरे धीरे चलती किचन तलाश करने लगी। सब दरवाजे बंद थे, समझ नहीं आ रहा था कि किचन कौन सा है। एक कमरे का दरवाज़ा खोला खिला हुआ था। मैं समझी कि यही किचन है। मैं अंदर दाखिल होने लगी तो मेरे कदम रुक गए कि अंदर से जमील की आवाज़ आ रही थी। मम्मी आप बिल्कुल परेशान ना हों, वो कहीं नहीं जाएगी। मैंने इतनी ज़बरदस्त एक्टिंग की है और इतने अच्छे अखलाक का मुजाहिरा किया है कि वो सुबह खुद चलकर मेरे पास सीन आएगी। ये चिड़िया हाथ से नहीं जाएगी। ये डन है। बस आप अगले प्लान की तैयारी करें, हमारा काम हो जाए, फिर भले ये जहां मर्जी जाए, हमें इससे कोई मतलब नहीं। पुलिस के हाथ लगती है तो लगती रहे। इसके पास काफ वही ऐसा सबूत नहीं होगा जिससे ये मुझे अपना शौहर साबित कर सके।
इसकी बातें मेरी जान निकाल चुकी थीं। मैं बहुत मुश्किल खुद को कमरे तक लेकर गई। अब मुझे बहुत मोहतात रहने की ज़रूरत थी। मैंने दरवाज़ा लॉक कर लिया और बचाव की कोई सूरत सोचने लगी। ये तो समझ आ चुकी थी कि ये लोग क्रिमिनल थे और यहाँ रहकर मेरा बचना मुमकिन ना था। ये लोग जाने किस प्लान में मुझे यूज़ करने वाले थे, पर अब मुझे क्या करना चाहिए ये समझ नहीं आ रही थी। गेट पे चौकीदार हर वक्त मौजूद रहता था, किसी का छपकर अंदर बाहर होना मुमकिन ना था। या अल्लाह मेरी मदद फरमा। मैं गीबी मदद की उम्मीद लगाकर बैठ गई। वक्त तेज़ी से बीत रहा था और मुझे कुछ सुझाई ना यह दे रहा था। जब हिम्मत जवाब दे गई, प्यास से मरने की सी कैफियत हो गई तो मैं वाशरूम की तरफ बढ़ गई। वहाँ बेसन की टूंटी से पानी पीकर अपने हवास दुरुस्त किए। पलटी तो मेरी निगाह गैर मामूली रोशनदान की तरफ गई। ये खासा कुशादा था। मैं करीब गई तो देखा इसमें किसी कसम की जाली ना थी, लकड़ी का सिर्फ एक चौकटा सा था जिसे हैंडल से आराम से खोला जा सकता था और आज आदमी आराम से इसमें से गुजर सकता था। मैंने बहुत एहतियात से कमोड पे खड़े होकर बाहर झांका तो मेरी बाछें खल गईं। मुझे इस लम्हे रब पे बहुत प्यार आया। यकीनन ये जमील मियाँ ने अपने लिए चोर दरवाज़ा बना रखा था। जब कोई इमरजेंसी होती होगी वो यहाँ से ही फरार होता। अलिफ होगा। ये चोर दरवाज़ा घर के पिछली तरफ था और सीधा सड़क पे उतारता था। मेरा सामान काफ़ी था, सारा लेकर नहीं जाया जा सकता था। उस वक्त सामान से ज़्यादा अपनी जान और इज्जत की फिक्र थी। सो मैंने फिरती से ए काफ छोटे बैग में ज़रूरी पेपर्स और ज़रूरत की चीज़ें डालें। अटीची में एक छोटा परस नज़र आया जो कि मेरा नहीं था। ये मेरे पास कैसे आया, किसका है, इसमें क्या है, ये सोचने का वक्त नहीं था। सो उसे वैसे ही अपने बैग में रख लिया। रोशनदान से बाहर सड़क पे उतर गई और फिर एक तरफ को भागना शुरू कर दिया। मुझे इस अंधेरे का फ़ायदा उठाना था। रोशनी फैलने से पहले पहले इस इलाके से दूर जाना था। मैं अंधाधुंध भागे जा रही थी। सांस बुरी तरह फूल रही थी। सीने में रह रहकर एक टीस सी उठने लगी थी। मेरी नाक यख हो चुकी थी। घर के अंदर सर्दी का एहसास नहीं हो रहा था, पर बाहर अच्छी खासी सर्दी थी और मैं कुछ खास इंतज़ाम भी ये नहीं करके निकली थी। दूर मुझे एक स्टेशन दिखाई दिया। वहाँ कुछ लोग भी दिखाई दे रहे थे। अंधेरा छुटना शुरू हो चुका था। कुछ ही देर में रोशन सुबह नमूदार होने वाली थी। मैं मुंह छुपा कर फौरन के एक बंच पे बैठ गई और ट्रेन की रवानगी का इंतज़ार करने लगी। कुछ ही देर में मैंने लोगों को ट्रेन में सवार होते देखा तो मैं भी अंदर घुस गई और यूं ही मुंह छुपाए बैठी रही। मेरा दिल बुरी तरह डरा हुआ था। देखते ही देखते ट्रेन फुल हो गई। बस चलने ही वाली थी कि किसी ने मेरे कंधे पे हाथ रख दिया।
मेरा कलीजा मुंह को आ गया। आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा। लगा कि मुड़ कर देखा तो पत्थर की हो जाऊंगी, पर हकीकत से मुंह भी तो नहीं मोड़ा जा सकता ना। मुड़ कर देखा तो एक खुश शक्ल लड़की मेरी तरफ देखकर मुस्कुरा रही थी। मीम टिकट प्लीज़। मेरी जान में जान आई। ये इतनी बड़ी मुसीबत नहीं थी जितनी मैं समझी थी, पर थी तो एक मुसीबत ही। मुझ ये लगा कि अब मुझे टिकट ना होने पे वो उतार देगी और ऐसा मैं किसी तौर अफोर्ड नहीं कर सकती थी। मैंने अपने बैग में झांकना शुरू कर दिया। चीज़ें अलट पलट करने लगी। इसे लगा कि मैं टिकट ढूंढ रही हूँ। वो आगे बढ़ गई। मैंने गहरी सांस खारिज की। मेरा ख्याल था कि अब वो वापस नहीं आएगी, पर थोड़ी देर बाद वो फिर से मेरे सर पे खड़ी थी। अब मेरे पास सच कहने के सिवा कोई चारा नहीं था। नो मनी नो टिकट। मैं बमुश्किल इतना ही कह पाई कि आवाज़ रौंद गई। आंखों में आंसू भर आए। इट्स ओके, इसने मेरे कंधे पे हाथ रखकर कहा और दूसरी तरफ चली गई। लड़की थी ना, शायद इसलिए मेरी मजबूरी समझ गई और मैंने इसे दिल ही दिल में बहुत दुआएं दी। ट्रेन कहाँ जा रही थी मुझे कुछ नहीं मालूम था। मुझे तो ये भी नहीं पता था कि मैंने अपना सफ़र शुरू कहाँ से किया था। रात भर की जागी हुई थी, पता नहीं कब नींद की आगोश में चली गई और जीम अने कब तक सोती रही। आंख खुली तो ट्रेन रुकी हुई थी और लोग उतर रहे थे। मैं भी जल्दी से उतर गई। मैं कहाँ से कहाँ पहुँच गई हूँ कुछ मालूम ना था। हर तरफ लोगों का एक सैलाब दिखाई दे रहा था। मैंने अलिफ यक तरफ को चलना शुरू कर दिया। मुझे कहाँ जाना है कुछ मालूम ना था। न रास्ता दिखाई दे रहा था न मंजिल का पता। भूख का एहसास हुआ तो सर गिरा कर सड़क किनारे बैठ गई। क्या करूं या अल्लाह, इस भूख का क्या करूं? बे भूख तो मुझसे कभी भी बर्दाश्त नहीं हुआ करती थी। जिस्म बेजान सा होने लगता था। अब भी यही हालत हो रही थी। मैंने भूख के एहसास को कम करने के लिए पीठ दबा रखा था। पैसे मेरे पास थे पर पाकिस्तानी करेंसी, इस रकम का क्या करना चाहिए, कैसे तब्दील होगी, मुझे मालूम ना था। एक सिक्का मेरी गोद में गिरा तो मेरी सोचों का तसलसल टूटा। मैं इसे हाथ में लिए घूरने लगी कि ये क्या है, कोई मुझे भीख दे गया। जिन फाकों के डाल रे से मुझे यहाँ भेजा था वो यहाँ मेरे मुंतज़िर थे। जो किस्मत में लिख दिया जाए वो हो के ही रहता है, चाहे आप कनाडा ही क्यों ना चलो आओ। मैंने तसव्वुर में माँ से मुखातिब होके कहा। घंटे भर में ही काफ़ी सिक्के जुमा हो गए। मैं इन्हें लेकर चल पड़ी कि कहीं से कुछ लेकर खा लूँ। करीब ही मुझे एक स्टोर नज़र आ गया। कुछ बिस्किट और कुछ टॉफ़ियाँ ले लें कि टॉफ़ियाँ चौसते रहने से भूख का एहसास कम होगा। बाहर निकली तो एक लड़की गुजरते गुजरते एक काफ़ी का कप पकड़ा गई। इसके इस अंदाज पे हैरान और रब की इस अता पे शकर बजा लाई। मेरे लिए उस वक्त ये काफ़ी का कप और चंद बिस्किट किसी मनवाओ सिल्वी से कम ना थे।
जैसे जैसे दिन ढल रहा था सर्दी का एहसास बढ़ दो चश्मी रहा था। इस सर्दी में काफ़ी का कप जिंदगी की नवीद का सा था। सामने एक पार्क था, मैं वहां जाके बैठ गई। कंधे से लटकता बैग उतार कर साइड पे रख दिया और अपना मनवाओ सिल्वी इंजॉय करने लगी। तबीयत कुछ संभल ये तो सोचने लगी कि अब आगे क्या करना चाहिए। पहला ख्याल यही आया कि वापस पाकिस्तान चली जाऊं, पर इस ख्याल के साथ ही माँ का झुका हुआ सर आंखों के सामने आ ठहरा। बस मुझसे माँ की वो शर्मिंदगी देखी नहीं गई। मैं पे पाकिस्तान आ जाती तो माँ शायद फिर कभी सर उठा कर ना जी पाती और मुझसे ये कब देखा जाना था, सो इस ऑप्शन को सिरे से ही छोड़ दिया। अब अगला सवाल कि फिर क्या किया जाए, वही जो इतने बड़े शहर में बाकी के लोग कर रहे हैं। या मैं उस वक्त कनाडा के सबसे बड़े शहर टोरंटो में थी, ये मुझे उसी स्टोर से पता चला था। जितना बड़ा शहर है, काम के मौके भी उसी कदर होंगे, मैंने खुद को तसल्ली दी। शाम होने को आ गई, रात सर पे थी, मतलब एक आजमाइश और। पाकिस्तान में यूं घर से बाहर खुले आसमान तले तन्हा रात गुजारने का कभी सोचा भी नहीं जा सकता था और अब दो दिन बाद ही मैं यूं रात गुजारने पे मजबूर। हाय मेरी माँ, तो अनजाने में मुझ पे कितना बड़ अलिफ जुल्म कर बैठी है। तो तो मुझे यहाँ भेज के पर सुकून हो गई है कि तेरी बेटी ऐश कर रही है और मैं यहाँ रोटी के चंद लुकमों और एक टेन की छत को भी तरस रही हूँ। मेरी आंखें बरस रही थीं और मुस्तकबिल के अंधेरे मुझे डरा रहे थे। पार्क खाली हो गया, होते होते रौनक भी कम होने लगी। बिल्कुल खामोशी नहीं हो रही थी और यही बात मुझे हौसला दे रही थी। मैंने उसी बेंच पे अपने बैग को तकिया बनाया और लेट गई। सर्दी थी कि बढ़ती ही जा रही थी और मैं सुकड़े जा रही थी। इस सर्दी की वजह से नींद भी नहीं आ रही थी। मैंने बैग से अपनी एक छोटी सी शाल निकाल कर ऊपर ले ली। एक लम्हे को गर्माइश का एहसास हुआ और अगले लम्हे फिर वही जान लेवा सर्दी। तब माँ के नरम गरम लिहाफ बहुत याद आए। मैं और तुम जिनसे चढ़ा करते थे और माँ से नरम फर वाले कंबल की फरमाइश किया करते थे और वो हंस कर टाल दिया करती थीं। दिल ने कहा काश उस वक्त वो बड़े बड़े फूलों वाले नीले पीले लिहाफ पे मयस्सर आ जाए। अम्मा लिहाफ में बैठा कर दूध जलेबियाँ पिलाया करती थीं। यहाँ आंसू पीने पड़ रहे थे। रात आज सोए आज जागे कैफियत में निकल गई। जब आँख खुली तो देखा अंधेरा अभी पूर ये तरह छटा नहीं। ख्याल आया कि नमाज पढ़ ली जाए। कितने ही दिन गुजर चुके थे रब के हुजूर सर झुकाए हुए। एक रेस्टोरेंट के वॉशरूम से वज़ू किया और अपनी शाल बिछा कर ही नमाज अदा कर ली। रो रो कर रब से मदद मांगी, सही रास्ते की निशानदही की अपील की। वही शाल कंधों पे ओढ़ ली कि अभी भी काफ़ी सर्दी थी। हाँ, सूरज निकलते ही मौसम सुहाना हो जाया करता था। भूख सी महसूस हुई तो फिर से रोना आने लगा। ऐसा कब तक चलेगा? मुझ ये कोई काम करना चाहिए, पर उन बड़ी बड़ी इमारतों को देखकर ही सर चकराने लगता है।
उनके सामने से गुजरते ही खौफ आता था कजा उनके अंदर जाकर काम के लिए कहना कहाँ आसान था। कुछ तो करना ही था, भूखे तो नहीं मरना था ना। मैंने एक तरफ को चलना शुरू कर दिया। दरूद शरीफ पढ़ने लगी कि या अल्लाह खुद ही कोई काम मेरे सामने आ जाए, ढूंढना ना पड़े। चलते चलते हिम्मत जवाब देने लगी, पर मुझे हिम्मत नहीं हारनी थी। एक जगह से गुजरी तो एक मोटी तोनट वाला बंदा सामान से भरी लोडर के पास खड़ा फोन पे किसी से बात करते हुए गालियां दे रहा था। इसकी बातें सुनी को अंदाज़ा हुआ कि इसने ये सामान स्टोर में रखने के लिए जिस बंदे को बुलाया थे, हाँ वो शायद बीमार हो गया था। अब वो उसे कह रहा था तुम मर ही जाओ तो अच्छा है। फ़ोन ऑफ करके वो सर पकड़ कर खड़ा था कि मैं इसके करीब चली गई। सर ये काम मैं भी कर सकती हूँ, प्लीज़ मुझे चांस दें। मैंने डरते डरते कहा। इसने मुझे सर तापा देखा। Are you sure? बेयकीनी से इसके मुंह से निकला। मैंने मुस्कुरा कर सर हिलाया। मैंने जल्दी से अपना बैग एक तरफ रखा और सामान उठा उठा कर इसके स्टोर में रखने लगी। वो ए काफ तरफ खड़ा मेरी फिरती देख रहा था। वो मेरी मदद करना चाहता था, पर वो इतना मोटा था कि इसके लिए अपना आप संभालना ही बहुत बड़ा काम था। काम करते करते मेरी सांस फूल रही थी। मैं थक के बैठी कि सांस बुरा बर हो जाए तो बाकी का काम निपटा लिया जाए। उस वक्त भूख और प्यास दोनों सता रही थीं। मुझे याद आने लगा कि जब अम्मा सर्दियों से पहले घर के सब बिस्तरों को धूप लगवाया करती थीं तो ये काम मुझसे ही लिया करती थीं। बिस्तरों के ढेर को छत पे ले जाना और फिर शाम में वापस लाना मेरी ही ड्यूटी थी और मैं रोया करती थी कि अम्मा को अपनी नाजुक सी बेटी पे तरस नहीं आता। अम्मा ने वो आदत ना डाली होती तो आज ये भी ना कर पात। ये शुक्रिया अम्मा, मैंने दिल ही दिल में कहा। गर्मी का एहसास हुआ तो शाल उतार कर साइड पे रख दी। पानी की एक छोटी बोतल मेरे सामने लहरा दी गई। वही बंदा मुझे पानी पेश कर रहा था। तशक्कुर से मेरी आंखों में पानी उतर आया। मैंने दो घूंट पानी पिया और बाकी अगले वक्त के लिए बचा लिया। इन दो घूंट ने भी एनर्जी ड्रिंक का काम किया। मैं फिर से शुरू हो गई। फिर सारा काम निपटा कर दम लिया। वो शख्स हैरत से मुझे देख रहा था। शायद इसे यकीन नहीं आ रहा था कि एक नाजुक सी लड़की ने इतना भारी काम कर दिया है। इसने मेरे हाथ पे रकम रख दी, साथ ही साथ में एक बकस गिफ्ट दिया और चला गया। मैं सड़क किनारे ही बैठ गई। बकस खोला तो अंदर कुछ सैंडविच थे। मेरी आंखें बरसने लगीं। मैं रोती जाती थी और सैंडविच खाती जाती थी। रब का जितना शुक्र अदा करती कम था। ये बंदा भी किसी फरिश्ते से कम साबित न हुआ था। जो रकम उसने दी वो अगले दो दिन के लिए काफ़ी थी। मैंने सामान समेटा और आगे को चल दी। सारा दिन घूमती फिरती रही। ये दुनिया बहुत खूबसूरत थी। मैं सारा दिन इसके तलसम में खोई रही। दिन ढलने लगा तो फिर से सर्दी का एहसास बढ़ने लगा। मैं एक बंच पे बैठ गई और बैग से शाल निकालने लगी तो मेरे हाथ वो परस आ गया जो मैंने जमील खान के घर से निकलते हुए अपने अटीची से बैग में डाला था।
मेरे हाथ साकत हो गए, दिल की धड़कन तेज सी हो गई। ये किसका है? मेरे पास कैसे आया? बहुत से सवाल सामने खड़े थे। मैंने कांपते हाथों से खोला तो अंदर कुछ कैनेडियन डॉलर पड़े थे। ये कहाँ से आए? एक नया सवाल। अब मैंने इसे अपनी गोद में उल्टा दिया। इसमें से एक अंगूठी, दो कंगन निकले। राज से पर्दा उठ चुका था। अंगूठी हाथ में लिए मैं बहुत देर तक रोती रही। ये वही अंगूठी थी जो तुमने मुझे दी थी। निकाह से पहले मैंने तुम्हें लूटा दी थी। कंगन भी मैं पहचान चुकी थी। खाला की निशानी। इतनी बड़ी चीज़ तुमने मुझे यूं दे दी, जबकि अब हमारे बीच कोई रिश्ता भी नहीं रह गया था। डॉलर भी यकीनन तुमने ही रखे थे। बस फिर रात तुम्हारी याद में रोते ही गुजरी। मैंने अंगूठी अपने हाथ में पहन ली और फिर वो मेरी ताकत बन गई। जब मैं खुद को थकता महसूस करती, कभी जो हिम्मत हारने लगती तो उसे सीने से लगा कर तुमसे बातें कर लिया करती और फिर से जी उठती। मैंने सबसे पहले तुम्हारे रखे हुए डॉलर से जैकेट खरीदी। जब जब उसे पहना तुम्हें अपने बहुत करीब पाया। बस फिर मेहनत का एक सफ़र शुरू हो गया। मेरी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ पैसा बन गया। मुझे अब ढेर सारा पैसा इकट्ठा करना था कि उसी पैसे की चाह ने मुझसे मेरा सब कुछ छीन लिया था। हर दिन एक नया दिन होता था और नया सबक देकर जाता था। रातें घंटों पे बसर की। हर वक्त इज्जत के लाले पड़े रहते थे। परदेस में तन्हा रहना बकरी का भेड़ियों के बीच रहने के मुतरादिफ था। सोचा को इज्जत की नौकरी करूं। बहुत हाथ पैर मारे पर किस्मत ने साथ नहीं दिया। स्कूलों के चक्कर काटे पर वहां पाकिस्तानी को टरखाने की कोशिश की जाती है। एक स्कूल वाले स्विमिंग टीचर रखने को तैयार थे पर मुझे तो स्विमिंग आती ही नहीं थी। रेस्टोरेंट वाले अपना यूनिफॉर्म देते थे और वो ऐसा था कि हम मशरिकी लड़कियां वो पहनने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती। घरों में नौकर रखने का रिवाज ना था। जिस जिस से पूछा इनकार ही सुना। हर तरफ से मायूस होकर मुझे छोटे छोटे काम भी करने पड़े। ऐसे हालात भी हुए कि मुझे नीच से नीच काम भी करने पड़े। मैंने उन हाथों से जिन्हें तुम अपनी आंखों से लगाया करते थे, अंग्रेज़ों के जानवर नहलाए, गलियों का कचरा उठाया, भीख भी मांगी। तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि एक साल मैंने कैसे सड़कों पे धक्के खाए हैं, कैसी कैसी मजदूरियाँ की हैं, रातें कहाँ और कैसे गुजारी। खौफ हर वक्त मेरे साथ रहा। का बार लौटाने का सौ चा पर कदमों ने साथ नहीं दिया। एक अनजानी ताकत मुझे रोक लेती रही। राबी अपने हाथों में मुंह छुपा कर ससक पड़ी। मेरी आंखें भी सैलाब बहा रही थीं। तुम्हें लौटाना चाहिए था, मैंने बमुश्किल कहा। नहीं फैजी, मीम जमी माँ का मुंह छुपा कर रोना और घट घट कर मरना देखने का हौसला नहीं था। मेरे लिए वो सोबतें झेलना ज़्यादा आसान था। माँ की तकलीफ नहीं देखी जानी थी और फिर तुम्हें भी किसी आजमाइश से दो चार नहीं करना चाहती थी। ये भी नहीं मालूम था कि अब मेरी तुम्हारे नज़र में क्या हैसियत रह चुकी थी। तुम्हें ना चाहते हुए भी मेरा हाथ थामना पड़ता तो मैं खुद को कभी मुआफ ना कर पाती। अगर तुम किसी और का हाथ थाम चुके हैं वते तो भी तुम मेरी मौजूदगी में इसके साथ खुश न रह पाते।
और मैं तुम्हें हर हाल में खुश देखना चाहती थी, इसलिए खुद को तुमसे दूर रखा। एक दिन मैं सड़क किनारे बैठी थी, बुखार ने मुझे लाल भभूका कर रखा था, जिस्म टूटा पड़ा था, कोई काम करने लायक ना थी। लोगों का सैलाब अपनी अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां था। किसी के पास इतना वक्त ना था कि किसी की खबर ले सके। इतने में एक बड़ी सी कार मेरे पास से गुजरी और थोड़ी दूर जाकर रुक गई। मैं इसमें बैठी खातून को देख चुकी थी। वो जमील की मम्मी थी। मैं जो समझी थी कि इनकी दस्तरस से निकल आई हूँ, इन्हें यहाँ देखकर मुझे अपनी मौत सामने दिखाई देने लगी थी। जाने उस वक्त मुझ में कहाँ से हिम्मत आ गई। मैंने एक तरफ गलियों में भागना शुरू कर दिया। मैं अंधाधुंध भागे चली जा रही थी। मुझे कहाँ जाना चाहिए कुछ अंदाज़ा नहीं हो रहा था। भागते भागते मेरा पाँव किसी चीज़ से टकराया। लिफ वर में उछलकर दूर जा गिरी। उठने की हिम्मत ना थी पर मुझे उठना था। खुद को क्रिमिनल लोगों के हवाले नहीं कर सकती थी। सर बुरी तरह चकरा रहा था और गिरने की वजह से सर पे चोट लग गई थी और खून बहने लगा था। काफ रे भी मुझे एक लकड़ी का कैबिन दिखाई दिया। मैं खुद जो घसीटते हुए इसके अंदर ले गई और दरवाजे से पुश्त टिका कर बैठ गई। थोड़ी देर में ही मैं होश वाओ हवास खो बैठी। जाने कब तक मैं बेहोश रही, पर जब होश आया तो मैं एक नरम वाओ गदाज बिस्तर में थी। ऐसा बिस्तर मैंने उम्र भर नहीं देखा था और अब तो एक साल से बिस्तर ही मयस्सर नहीं आया था। मैं बहुत आराम महसूस कर रही थी। वो बुखार, वो टूटता जिस्म, अब कुछ भी ना था। मैं कहाँ हूँ, यहाँ कैसे आई, कौन लाया, ये ख्याल आते ही इस सख्त सर्दी में भी मेरी पेशानी पसीने से तर हो गई। Underscore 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 underscore. मैं उठ बैठी और सोचने लगी कि यहाँ से कैसे भागा जाए। पहले तो सब खिड़कियों का जायज़ा लिया। ये फ्लैट दूसरी मंजिल पे था, सो खिड़कियों का इस्तेमाल ख़तरनाक हो सकता था। मुझे पाइप या रस्से से उतरने का कोई तजुर्बा ना था। अगर ऐसी कोई कोशिश करती तो ज़रूर हाथ पांव तड़वा बैठती। फिर वाश रूम में झांका, यहाँ भी उम्मीद की कोई किरण नज़र न आई। अलिफ बे दरवाजे के अलावा कोई रास्ता न था। मौका देखकर फरार हुआ जा सकता था। दिल ने कहा, अगर मैं जमील के हथे चढ़ गई हूँ तो अब वो मुझे ऐसा कोई मौका नहीं देने वाला। मैंने मायूसी से सोचा। फिर ख्याल आया कि बाहर झांका जाए, अगर कोई नहीं है तो दरवाजे के रास्ते ही फरार हो जाऊं। बाहर लाउंज में कोई नहीं था। मैं दबे पाँव निकल रही थी कि एक तरफ से एक यंग सी लड़की दो साल का बच्चा गोद में उठाए निकल आई। मैं भागने ही वाली थी तो उसने मुझे देख लिया। Oh dear, thanks God, you are fine now. मुझे देखते ही वो बोली, या अल्लाह मदद, अब और आजमाइश नहीं झेल सकती। मैंने खुद से कहा, पर वो मेरे करीब आ चुकी थी और शायद मेरी बात भी सुन चुकी थी। तुम इंडिया से हो? इसने उर्दू सुनकर कहा। पाकिस्तान, मैंने मुख्तसर जवाब दिया। मुझे थोड़ा हौसला हुआ कि ये जमील की साथी होती तो यूं सवाल ना करती।
पर मैं अभी भी खौफजदा सी थी। देखो, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं, तुम बिल्कुल महफूज हो और मेरी बहनों जैसी हो। तुम्हें इंच भी आई ये मुझे गवारा नहीं। इसने मेरे कंधे पे हाथ रखकर कहा तो मैं बेख्तियार इस के गले लगकर ससक पड़ी। उसने भी मेरे गर्द बाजू डाल दिया। ऐसा अपनायत भरा लहजा सुनने को कान तरस गए थे। मुद्दत बाद किसी ने सीने से लगाया था। मैं रोई तो रोती चली गई। इसने रोका नहीं, रोने दिया। मैं चुप हुआ। ये जब खुद थक गई। इसकी गोद में बच्चा मेरी तरफ देखे जा रहा था और मुझे यूं रोते देखकर परेशान सा हो गया था। मुझे कमरे में बैठा कर वो काफ़ी लेने चली गई। थोड़ी देर में गरम गरम काफ़ी का मग मेरे हाथ में था। योर नेम प्लीज़, इसने मुस्कुरा कर पूछा। राबी, मैंने भी मुस्कुराने की कोशिश की। एक बात पूछूं? इसने कुछ सोचते हुए पूछा। मैंने सर हिला दिया। ये जमील नवाज कौन है? जमील का नाम इसके मुंह से सुनकर मैं सिकते में आ गई। मतलब कि ये जमील ही की एजेंट है। मैं फंस चुकी हूँ। अपनी बेबसी के एहसास से मेरी आंखें भीग गईं। मेरी हालत इससे छपी ना रही। वो उठकर मेरे करीब आ गई। मेरे हाथ अपने हाथों में लेकर होले होले दबाने लगी। अच्छा, नहीं बताना चाहती तो मत बताओ, लेकिन इतना मुझे अंदाज़ा हो गया है कि तुम इससे खौफजदा हो, इससे छपती फिर रही हो। वो जो कोई भी है तुम तक नहीं पहुंच पाएगा, तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा। तुम मेरे घर में बिल्कुल महफूज हो। तुम बेहोशी के आलम में बार बार इसका नाम ले रही थी, बल्कि तुम तो बहुत सी बातें करती रही हो जिससे मुझे यही अंदाज़ा हुआ। खैर, अब तुम रिलैक्स हो जाओ। इसे किसी बच्चे के रोने की आवाज़ आई तो बाहर निकल गई। दूसरा बच्चा मेरे पास ही बैठा मुझे घूरे जा रहा था। मैंने हाथ बढ़ाकर उसे अपनी गोद में बैठा लिया और खेलने लगी, पचकारने लगी। वो वापस आई तो एक छः सात माह का बच्चा इसकी गोद में था। जैन को मेरी गोद में बैठे देखा तो इसकी चीख ही निकल गई। मैंने घबरा कर बच्चे को साइड पे बैठा दिया। नौ नौ नौ, वो खुशी से बावली हो रही थी। ये मैं क्या देख रही हूँ राबी? जैन तुम्हार ये गोद में रोया नहीं, तुमसे खेल रहा था। इसे अभी तक यकीन नहीं हो रहा था और मैं उसे पागल समझने लगी थी। वो मेरे पास बैठ गई और जैन को फिर से मेरी गोद में बैठा दिया और वो मेरे ऊपर की ज़ब के साथ काफ हेलने लगा, जो कि टेडी बेयर की शक्ल की थी। तुम्हें पता है राबी, अब तक कितनी ही मेड बदल चुकी हूँ, पर यह बच्चा किसी के साथ सेट नहीं हो पाया। मेरे अलावा किसी के पास नहीं जाता, हत्ता कि अपने बाबा के साथ भी नहीं काफ हेलता। मैं तो आजिज़ आ चुकी इसे देखना और फिर ये उम्र मियाँ, इन्हें थोड़ी थोड़ी देर में भूख लग जाती है। कभी कभी दोनों बच्चों का बाजा एक साथ बजने लगता है, तब मुझे लगता है मैं पागल हो जाऊंगी। अब तुम कहीं नहीं जा सकती। जैन को इसकी मूसा खाला संभालेगी और मैं उनको। ओके, इसने सवालिया अंदाज में कहा। मेरे दिल में इसके लिए अकीदत का जज्बा उद आया। वो किया थी, कौन थी? इतनी जल्दी एक अनजान लड़की पे एतबार कर लिया, उसे अपने घर में पनाह दी और अब अपना बच्चा भी सौंप रही थी।
वो जो भी थी मेरे लिए एक फरिश्ता ही थी। फिर मैंने भी उसे अपनी कहानी सुना डाली। मेरे दिख को उसने बहुत शिद्दत से समझा था, ये इसके चेहरे से साफ दिखाई दे रहा था। मैं उसी आली दी कहने लगी। मैंने इसका घर बहुत अच्छे से संभाल लिया। जैन मेरे साथ बहुत खुश रहता था। माँ के पास कम ही जाया करता। शाम में मैं इसे पार्क भी ले जाया करती थी। आली दी ने पहले दिन ही मुझे अबाया ले दिया। अब मैं घर से बेखौफ वाओ ख़तर निकल सकती थी। मुझे जमील से कोई ख़तरा न रहा था, बल्कि किसी से भी नहीं रहा था। मेरे अबाया की वजह से लोगों की निगाहें खुद ब खुद झुक जाया करती थीं। मुझे अबाया में बहुत सुकून महसूस होने लगा। मैंने इसे खुद पे लाजिम कर लिया। आलिया मुझसे बहुत खुश थी। मेरा हर तरह से ख्याल रखती और गाहे बेगाहे मेरे हाथ पे कुछ ना कुछ रख दिया करती। तनख्वाह के नाम पे अलग डॉलर देती थी। मैं मना करती रह जाती, शर्मिंदा होती रहती, पर वो किसी तौर बाज ना आती थी। मेरा इसके घर में दिल लग गया था। वो मुझे अपने बारे में भी बताती रहती थी। इसका नाम आलिया था। इसके वालिद इंडिया से थे। ननियाल सारा कनाडा का था। दोनों फैमिलीज ही मुसलमान थीं। बाबा यहाँ आए तो यहीं के हो गए। ननियाल बहुत अमीर कबीर था। इसके बाबा नाना के पास जॉब करते थे। इसके मामा बाबा मिले तो लो story शुरू हो गई। मामा अपने बाप की बहुत लाडली थीं, सो इनकी बात टाली नहीं जा सकती थी। दोनों की शादी हो गई और फिर बाबा नाना के आधे बिजनेस के मालिक बना दिए गए। दोनों ने खुशियों से भरपूर जिंदगी गुजारी। मामा कंप्लीट हाउस वाइफ बन कर रहीं। शादी के पाँच साल बाद आलिया पैदा हुई। दोनों ने अपनी बच्ची की अच्छे से परवरिश की। इसके बाद मज़ीद औलाद की ख्वाहिश थी, पर शायद खुदा को मंजूर ना था। इसके बाबा चार पाँच साल बाद इंडिया जाया करते थे अपनी फैमिली से मिलने। मामा तो कभी ना गई, पर उसे जाने का कहती थीं। दो चक्कर उसने भी लगाए। आलिया का यूनिवर्सिटी में अरसल से सामना हुआ। अरसल इसे पहली नज़र में ही अच्छा लगा और जब उसे मालूम हुआ कि अरसल इंडिया से है और मुसलमान है तो उसने फैसला कर लिया कि वो शादी अरसल से ही करेगी। इसका यकीन था कि वफा इंडिया वालों के खून में शामिल होती है। इसके बाबा की मिसाल इसके सामने थी। वो भी अपनी माँ की तरह खूबसूरत थे। प्यार भरी ज़िंदगी गुजारना चाहती थी। इसने अरसल की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया। वो अच्छे दोस्त बन गए और बहुत जल्द ये दोस्ती मोहब्बत में बदल गई। इसने अपनी माँ को अरसल के बारे में बता दिया था, पर माँ की शर्त था ये कि पहले वो अपनी तालीम मुकम्मल करे, फिर इसकी शादी के बारे में सोचा जाएगा। इसका यूनिवर्सिटी का आखिरी साल जा रहा था। एक दिन माँ एक कार एक्सीडेंट में चल बसी। बाबा हर वक्त रोते रहते थे। इन्हें किसी तौर चैन ना था। वो आलिया की तालीम मुकम्मल होने का इंतज़ार कर रहे थे। जैसे ही इसकी डिग्री मुकम्मल हुई, बाबा ने उसे बताया कि वो इसकी शादी करके इंडिया लौट जाना चाहते हैं। यहाँ अब उनका जीना मुश्किल है। वो भी यही चाहती थी कि इसके बाबा अपनी फैमिली के साथ कुछ वक्त गुजारें कि शायद इनकी हालत बेहतर हो जाए। तब उसने बाबा को अरसल के मुतालिक बता दिया। अरसल इसके वालिद को भी पसंद आया और ये बात इनके लिए ज़्यादा तसल्ली बख्श थी कि अरसल बे थी, इंडिया से था। सो जल्द ही इसकी शादी हो गई और इसके बाबा इंडिया चले गए। मैंने अरसल को देखा, वो वाकई बहुत अच्छा शौहर था। उसने बीवी के कारोबार को बहुत अच्छे से संभाल रखा था। इसके रिश्तेदारों से बहुत इखलाक से पेश आता, बीवी की हर मुमकिन हेल्प करता। हत्ता कि मैंने इसे आलिया के पैर दबाते भी देखा। आलिया भी इसका हर तरह से ख्याल रखती, इसके सब काम खुद करती। दोनों एक दूसरे को टूट कर चाहते थे। इसे देखकर मीम जे तुम याद आते, ख्याल आता हम दोनों भी गिर एक हो जाते तो ऐसी ज़िंदगी ही जी रहे होते। राबी ने रुककर पानी का गिलास मुंह से लगा लिया। इतने साल बाद तुम्हें वापसी का ख्याल कैसे आया? मैं बेइख्तियार पूछ बैठा। आन अलिफ पड़ा, जहां रहती थी वो घर उजड़ गया तो आना पड़ा कि अब इस जैसी छत मुझे फिर कहीं मयस्सर नहीं आ सकती थी, तो सोचा पाकिस्तान ही चली आऊँ। सोचा घट घट कर मरूंगी तो कम अज़ कम जान अपनों की बाहों में तो निकलेगा। ये ना, यहाँ मरी तो किसी को खबर तक ना होगी। राबी ने भीगी हुई आवाज़ में कहा। क्या हुआ अरसल और आलिया को? मैंने बेचैनी से पूछा। कुछ अरसा हवा उनमें छोटी मोटी लड़ाइयाँ शुरू हो गईं। अरसल लापरवाह होता जा रहा था, घर भी देर से आने लगा, बिजनेस में भी लापरवाही दिखा रहा था। आलिया ने अपने मामूजाद को भी बिजनेस में इन्वॉल्व कर दिया कि जहां अरसल से लापरवाही हो वो खुद नज़रसानी करता रहे। आलिया अपने बाप और नाना का बिजनेस तबाह होता नहीं देख सकता थी। वो अरसल को समझाने की कोशिश करती तो वो बिगड़ जाता, और आलिया के कज़िन की मदाखलत भी इससे बर्दाश्त ना हो पा रही थी। एक रात दोनों में ठीक ठाक लड़ाई हुई। अरसल ने आलिया को थप्पड़ दे मारा। आलिया से अपनी तजलील बर्दाश्त ना हुई, उसने अरसल से बात करना छोड़ दिया। बस सारा दिन रोती रहती। मैं इसे तसल्ली देती कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। ख़तरे की घंटी इसके कानों में हर वक्त गूंजती रहती। वो खौफजदा रहने लगी थी। अरसल ने रस्मा इससे सूरी किया पर उसे मनाने की कोशिश न की। अरसल इसे मजबूर कर रहा था कि बिजनेस इसके नाम कर दे, नहीं तो रास्ते अलग समझे। वो अरसल से बहुत प्यार करती थी, पर जानती थी कि जिस बात की वो धमकी दे रहा है वो काम वो बिजनेस हथियाने के बाद भी कर गुजरेगा। सो उसने खुद को वक्त के धारे पे छोड़ दिया और इसे एक फूटी कौड़ी भी देने से इनकार कर दिया। अरसल अब शराब भी पीने लगा और फिर नशे में उसे मारता, गालियां देता। चार दिन पहले उसने आलिया से कहा वो अब मैना से शादी करने लगा है। मैना आलिया से भी ज़्यादा अमीर है और वो अपना सब कुछ अरसल को देने पे राज़ी है। सो आलिया अब आज़ाद है। वो कितने आराम से आलिया को तलाक दे गया और बच्चे जो इसकी जान थे के बारे में कोई सवाल जवाब ना किया, जैसे वो थे ही नहीं। वो आलिया को छोड़कर चला गया। आलिया टूटकर बिखर गई। उसे इस मुश्किल वक्त में मीम यानी ही संभाला, पर इसका दिख बहुत बड़ा था, इतनी जल्दी नहीं संभल सकती थी। इसका यकीन टूटा था, मोहब्बत से एतबार उठा था। वो इंडिया से नफरत करना चाहती थी, पर इसके बाबा भी तो इंडिया के थे।
इसने जान लिया काफ है सब मर्द एक से नहीं होते और सबकी किस्मत में खुशियाँ नहीं लिखी होती। इसने फैसला किया कि वो इंडिया अपने बाबा के पास चली जाएगी। अगर बाबा वापस आने पे राज़ी हो गए तो ठीक, नहीं तो वो भी इंडिया ही रह जाएगी। अपना सब कुछ बतौर अमानत अपने कज़िन को देकर उसने इंडिया की तैयारी कर ली। तब मुझे ख्याल आया कि वो टूट कर इंडिया जा रही है और मैं यहाँ अपनों से दूर रहकर टूट रही हूँ। वो मोहब्बत की तलाश में इंडिया जा रही है और मैं सब मोहब्बतों को छोड़कर यहाँ धक्के खा रही हूँ। मुझे लौट जाना चाहिए, इससे पहले कि मोहब्बत मुझसे रूठ जाए। वो इंडिया लौट गई और मैं पाकिस्तान चली आई, पर जाने से पहले मुझ पे इतनी नवाजिशें कर गई कि मैं पाकिस्तान आकर माली तौर पे मुस्तहकम ज़िंदगी गुजार सकूं। राबी ने पानी का गिलास पिया और गहरी सांस लेकर खुद को नॉर्मल करने लगी। मैं इसकी आंखों को बगौर देख रहा था। अब इन आंखों में वो चमक नहीं रही था ये जो मुझे अपने हिसार में लिए रखती थी। पाँच सालों ने अपने गहरे असरात छोड़े थे। क्या मैं इन असरात को मिटा पाऊंगा? मैं सोच रहा था, खुद से पूछ रहा था। Underscore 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 underscore. सर्दी थी कि बढ़ती ही जा रही थी और मैं सीन कड़े जा रही थी। इस सर्दी की वजह से नींद भी नहीं आ रही थी। मैंने बैग से अपनी एक छोटी सी शाल निकाल कर ऊपर ले ली। एक लम्हे को गर्माइश का एहसास हुआ और अगले लम्हे फिर वही जानलेवा सर्दी। तब माँ के नरम गरम लिहाफ बहुत याद आए। मैं और तुम जिनसे चढ़ा करते थे और माँ से नरम फर वाले कंबल की फरमाइश किया करते थे और वो हंसकर टाल दिया करती थीं। दिल ने कहा काश उस वक्त वो बड़े बड़े फूलों वाले नीले पीले लिहाफ पे मयस्सर आ जाए। अम्मा लिहाफ में बैठा कर दूध जलेबियाँ पिलाया करती थीं। यहाँ आंसू पीने पड़ रहे थे। रात आज सोए आज जागे कैफियत में निकल गई। जब आंख खुली तो देखा अंधेरा अभी पूरी तरह छटा नहीं। ख्याल आया कि नमाज पढ़ ली जाए। कितने ही दिन गुजर चुके थे रब के हुजूर सर झुकाए हुए। एक रेस्टोरेंट के वॉशरूम से वज़ू किया और अपनी शाल बिछा कर ही नमाज अदा कर ली। रो रो कर रब से मदद मांगी, सही रास्ते की निशानदही की अपील की। वही शाल कंधों पे ओढ़ ली कि अभी भी काफ़ी सर्दी थी। हाँ, सूरज निकलते ही मौसम सुहाना हो जाया करता था। भूख सी महसूस हुई तो फिर से रोना आने लगा। ऐसा कब तक चलेगा? मुझे कोई काम करना चाहिए। पर उन बड़ी बड़ी इमारतों को देखकर ही सर चकराने लगता है। उनके सामने से गुजरते ही खौफ आता था कजा उनके अंदर जाकर काम के लिए कहना कहाँ आसान था। कुछ तो करना ही था, भूखे तो नहीं मरना था ना। मैंने एक तरफ को चलना शुरू कर दिया। दरूद शरीफ पढ़ने लगी कि या अल्लाह खुद ही कोई काम मेरे सामने आ जाए, ढूंढना ना पड़े। चलते चलते हिम्मत जवाब देने लगी, पर मुझे हिम्मत नहीं हारनी थी। एक जगह से गुजरी तो एक मोटी तोनड वाला बंद है सामान से भरी लोडर के पास खड़ा फोन पे किसी से बात करते हुए गालियां दे रहा था। इसकी बातें सुनी को अंदाज़ा हुआ कि इसने ये सामान स्टोर में रखने के लिए जिस बंदे को बुलाया था वो शायद बीमार हो गया था। अब वाओ है इसे कह रहा था तुम मर ही जाओ तो अच्छा है।
फ़ोन ऑफ करके वो सर पकड़ कर खड़ा था कि मैं इसके करीब चली गई। सर ये काम मैं भी कर सकती हूँ, प्लीज़ मुझे चांस दें, मैंने डरते डरते कहा। इसने मुझे सर तपा दी। हाँ, आर यू श्योर? बेयकीनी से इसके मुंह से निकला। मैंने मुस्कुरा कर सर हिलाया। मैंने जल्दी से अपना बैग एक तरफ रखा और सामान उठा उठा कर इसके स्टोर में रखने लगी। वो एक तरफ खड़ा मेरी फिरती देख रहा था। अलिफ, वो मेरी मदद करना चाहता था पर वो इतना मोटा था कि इसके लिए अपना आप संभालना ही बहुत बड़ा काम था। काम करते करते मेरी सांस फूल रही थी। मैं थक के बैठी कि सांस बराबर हो जाए तो बाकी का काम निपटा ली। अलिफ जाए। उस वक्त भूख और प्यास दोनों सता रही थीं। मुझे याद आने लगा कि जब अम्मा सर्दियों से पहले घर के सब बिस्तरों को धूप लगवाया करती थीं तो ये काम मुझसे ही लिया करती थीं। बिस्तरों के ढेर को छत पे ले जान, अलिफ, और फिर शाम में वापस लाना मेरी ही ड्यूटी थी और मैं रोया करती थी कि अम्मा को अपनी नाजुक सी बेटी पे तरस नहीं आता। अम्मा ने वो आदत ना डाली होती तो आज ये भी ना कर पाती। शुक्रिया अम्मा, मैंने दिल ही दिल में कहा। गर्मी का एहसास हुआ तो शाल उतार कर साइड पे रख दी। पानी की एक छोटी बोतल मेरे सामने लहरा दी गई। वही बंदा मुझे पानी पेश कर रहा था। तशक्कुर से मेरी आंखों में पानी उतर आया। मैंने दो घूंट पानी पिया और बाकी अगले वक्त के लिए बचा लिया। इन दो घूंट ने भी एनर्जी ड्रिंक का काम किया। मैं फिर से शुरू हो गई। फिर सारा काम निपटा कर दम लिया। वो शख्स हैरत से मुझे देख रहा था। शायद इसे यकीन नहीं आ रहा था कि एक नाजुक सी लड़की ने इतना भारी काम कर दिया है। इसने मेरे हाथ पे रकम रख दी, साथ ही साथ में एक बकस गिफ्ट दिया और चला गया। मैं सड़क किनारे ही बैठ गई। बकस खोला तो अंदर कुछ सैंडविच थे। मेरी आंखें बरसने लगीं। मैं रोती जाती थी और सैंडविच खाती जाती थी। रब का जितना शुक्र अदा करती कम था। ये बंदा भी किसी फरिश्ते से कम साबित न हुआ था। जो रकम उसने दी वो अगले दो दिन के लिए काफ़ी थी। मैंने सामान समेटा और आगे को चल दी। सारा दिन घूमती फिरती रही। ये दुनिया बहुत खूबसूरत थी। मैं सारा दिन इसके तलसम में खोई रही। दिन ढलने लगा तो फिर से सर्दी का एहसास बढ़ने लगा। मैं एक बेंच पे बैठ गई और बैग से शाल निकालने लगी तो मेरे हाथ वो परस आ गया जो मैंने जमील खान के घर से निकलते हुए अपने अटैची से बैग में डाला था। मेरे हाथ साकत हो गए। दिल की धड़कन तेज सी हो गई। ये किसका है? मेरे पास कैसे आया? बहुत से सवाल सामने खड़े थे। मैंने कांपते हाथों से खोला तो अंदर कुछ कैनेडियन डॉलर पड़े थे। ये कहाँ से आए? एक नया सवाल। अब मैंने इसे अपनी गोद में उल्टा दिया। इसमें से एक अंगूठी, दो कंगन निकले। राज से पर्दा उठ चुका था। अंगूठी हाथ में लिए मैं बहुत देर तक रोती रही। ये वही अंगूठी थी जो तुमने मुझे दी थी। निकाह से पहले मैंने तुम्हें लूटा दी थी। कंगन भी मैं पहचान चुकी थी। खाला की निशानी। इतनी बड़ी चीज़ तुमने मुझे ये दे दी, जबकि अब हमारे बीच कोई रिश्ता भी नहीं रह गया था। डॉलर भी यकीनन तुमने ही रखे थे। बस फिर रात तुम्हारी याद में रोते ही गुजरी।
मैंने अंगूठी अपने हाथ में पहन ली और फिर वो मेरी ताकत बन गई। जब मैं खुद को थकता महसूस करती, कभी जो हिम्मत हारने लगती तो उसे सीने से लगा कर तुमसे बातें कर लिया करती और फिर से जी उठती। मैंने सबसे पहले तुम्हारे रखे हुए डॉलर से जैकेट खरीदी। जब जब उसे पहना तुम्हें अपने बहुत करीब पाया। बस फिर मेहनत का एक सफ़र शुरू हो गया। मेरी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ पैसा बन गया। मुझे अब ढेर सारा पैसा इकट्ठा करना था कि उसी पैसे की चाह ने मुझसे मेरा सब कुछ छीन लिया था। हर दिन एक नया दिन होता था और नया सबक देकर जाता था। रातें घंटों पे बसर की। हर वक्त इज्जत के लाले पड़े रहते थे। परदेस में तन्हा रहना बकरी का भेड़ियों के बीच रहने के मुतरादिफ था। सोचा कोई इज्जत की नौकरी करूं। बहुत हाथ पी रे मारे पर किस्मत ने साथ नहीं दिया। स्कूलों के चक्कर काटे पर वहां पाकिस्तानी को टरखाने की कोशिश की जाती है। एक स्कूल वाले स्विमिंग टीचर रखने को तैयार थे पर मुझे तो स्विमिंग आती ही नहीं थी। रेस्टोरेंट वाले अपना यू नेफाम देते थे और वो ऐसा था कि हम मशरिकी लड़कियां वो पहनने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती। घरों में नौकर रखने का रिवाज ना था। जिस जिस से पूछा इनकार ही सुना। हर तरफ से मायूस होकर मुझे छोटे छोटे काम ही करने पड़े। ऐसे हालात भी हुए कि मुझे नीच से नीच काम भी करने पड़े। मैंने उन हाथों से जिन्हें तुम अपनी आंखों से लगाया करते थे, अंग्रेज़ों के जानवर नहलाए, गलियों का कचरा उठाया, भीख भी मांगी। तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि एक साल मैंने कैसे सड़कों पे धक्के खाए हैं, कैसी कैसी मजदूरियां की हैं, रातें कहाँ और कैसे गुजारी। खौफ हर वक्त मेरे साथ रहा। का बार लौट आने का सोचा पर कदमों ने साथ नहीं दिया। एक अनजानी ताकत मुझे रोक लेती रही। राबी अपने हाथों में मुंह छुपा कर ससक पड़ी। मेरी आंखें भी सैलाब बहा रही थीं। तुम्हें लौट आना चाहिए था, मैंने बमुश्किल कहा। नहीं फैजी, मुझ में माँ का मुंह छुपा कर रोना हो रे घट घट कर मरना देखने का हौसला नहीं था। मेरे लिए वो सोबतें झेलना ज़्यादा आसान था। माँ की तकलीफ नहीं देखी जानी थी और फिर तुम्हें भी किसी आजमाइश से दो चार नहीं करना चाहती थी। ये भी नहीं मालूम थे हाँ कि अब मेरी तुम्हारे नज़र में क्या हैसियत रह चुकी थी। तुम्हें ना चाहते हुए भी मेरा हाथ थामना पड़ता तो मैं खुद को कभी मुआफ ना कर पाती। अगर तुम किसी और का हाथ थाम चुके होते तो भी तुम मेरी मौजूदगी में उस के साथ खुश न रह पाते, और मैं तुम्हें हर हाल में खुश देखना चाहती थी, इसलिए खुद को तुमसे दूर रखा। एक दिन मैं सड़क किनारे बैठी थी। बुखार ने मुझे लाल भभूका कर रखा था, जिस्म टूटा पड़ा था। कोई काम करने लायक ना थी। लोगों का सैलाब अपनी अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां था। किसी के पास इतना वक्त ना था कि किसी की खबर ले सके। इतने में एक बड़ी सी कार मेरे पास से गुजरी और थोड़ी दूर जाकर रुक गई। मैं इसमें भी थी खातून को देख चुकी थी। वो जमील की मम्मी थी। मैं जो समझी थी कि इनकी दस्तरस से निकल आई हूँ, इन्हें यहाँ देखकर मुझे अपनी मौत सामने दिखाई देने लगी थी।
जाने उस वक्त मुझ में कहाँ से हिम्मत आ गई। मैंने एक तरफ गलियों में भागना शुरू कर दिया। मैं अंधाधुंध भागे चली जा रही थी। मुझे कहाँ जाना चाहिए कुछ अंदाज़ा नहीं हो रहा था। भागते भागते मेरा पाँव किसी चीज़ से टकराया और मैं उछलकर दूर जा गिरी। उठने की हिम्मत ना थी पर मुझे उठना था। खुद को क्रिमिनल लोगों के हवाले नहीं कर सकती थी। सर बुरी तरह चकरा रहा था और गिरने की वजह से सर पे चोट लग गई थी और खून बहने लगा था। करीब ही मुझे एक लकड़ी का कैबिन दिखा। अदिया में खुद जो घसीटते हुए इसके अंदर ले गई और दरवाजे से पुश्त टिका कर बैठ गई। थोड़ी देर में ही मैं होश वाओ हवास खो बैठी। जाने कब तक मैं बेहोश रही, पर जब होश आया तो मैं एक नरम वाओ गदाज बिस्तर में था। ये ऐसा बिस्तर मैंने उम्र भर नहीं देखा था और अब तो एक साल से बिस्तर ही मयस्सर नहीं आया था। मैं बहुत आराम महसूस कर रही थी। वो बुखार, वो टूटता जिस्म, अब कुछ भी ना था। मैं कहाँ हूँ, यहाँ कैसे आई, कौन लाया, ये ख्याल आते ही इस सख्त सर्दी में भी मेरी पेशानी पसीने से तर हो गई। Underscore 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 underscore. खाना यूं ही पड़ा पड़ा ठंडा हो चुका था। मैंने तो थोड़ा बहुत खा ही लिया था, पर राबी की प्लेट जो की तुम पड़ी थी, उसने प्लेट पर है खिसका दी और पानी पीकर उठ खड़ी हुई। चलो घर चलते हैं। किस घर चलना पसंद करोगी मोहतरमा? मैंने मानी खेजी से पूछा। अपने घर, अपनी माँ के घर, कहकर वो चल पड़ी। मैं उजलत में बल पे करके इसके पीछे भागा। मेरे घर चलने पे कोई पाबंदी नहीं है मीम। इस घर के दरवाजे आपके लिए हमेशा से खुले हैं, खुले रहेंगे। मैंने सीने पे हाथ रखकर कहा। क्या तुम्हारी बीवी भी मुझे इतने ही खुले दिल से कबूल करेगी? इसने तैखी मुस्कुराहट दिखाते हुए कहा, सूरी वो तो नहीं कर सकती, क्योंकि इसके लिए बीवी का होना ज़रूरी है। अब इतनी इमरजेंसी में मैं बीवी कहाँ से लाऊंगा? सूरी मीम, आपको अभी सिर्फ मेरे दिल को ही कबूल करना पड़ेगा। मीम यने अपनी मुस्कुराहट दबाकर पोज करते हुए कहा, वो तो तुमने अभी तक शादी नहीं की, पर क्यों? इसने चलते चलते मुड़कर मेरी तरफ देखा। क्या तुम नहीं जानती? इस बार मैंने नहीं, मेरी आंखों ने जवाब दिया और वो सर झुका गई। माही वे मोहब्बतां सचिया ने मेरे मोबाइल में हरकत होने लगी। राबी झटका खाकर रुक गई और मैं मुस्कुरा दिया। फ़ोन कान से लगाया। दूसरी तरफ खाला थी। अस्सलामु अलैकुम, कैसी है मेरे खाला? मैंने खुशदिली से पूछा। वालेकुम अस्सलाम, कहाँ है तो फैज़ी? खाला, मैं इस वक्त एक दोस्त के साथ हूँ। मैंने दानिस्ता राबी का नाम नहीं लिया था। खैरियत है ना? मैंने फ़िक्रमंदी से पूछा। मुझे ऐसा लग रहा था कि खाला रुई हुई हैं। बस तुझसे मिलने को दिल चाह रहा है। तेरे लिए एक सरप्राइज़ भी है। खाला, सरप्राइज़ तो मेरे पास भी है आपके लिए। मैंने शोखी दिखाई और राबी ने मुझे आंखें। अच्छा चल फिर आजा, दोनों अपने अपने सरप्राइज़ बांटें। खाला मुस्कुरा दें। ओके, आप जल्दी से अच्छी सी चाय बनाएं, मैं आता हूँ। चाय के साथ कुछ और भी रख लें, मेरा मतलब है बिस्किट शसकट।
बहुत भूख लग रही है। दोस्त ने खाना खाने नहीं दिया। होटल का बिल भी मुफ्ते में देना पड़ गया। पीछे से एक जोरदार मुक्का पड़ा। करीब था कि वो एक और जड़ देती। मैं भागकर कार के करीब पहुंच गया। तो आने वाला बिन सब मिलेगा तुझे, बस अब आजा। खाला ने फ़ोन रख दिया। अम्मा अकेली रहती हैं? राबी ने कार में बैठते हुए कुछ अफसुर्दगी से पूछा। नहीं जी, पूरे दस लोगों के साथ रहती हैं। वो चाहे भी तो तन्हाई महसूस नहीं कर सकती। मैंने कहकहा लगाया। राबी की पेशानी पे बल पड़ गए। इसे शायद मेरी बात की समझ नहीं आई। दो मियाँ बीवी, दो इनके माँ बाप और छह अदद प्यारे प्यारे बच्चे रहते हैं ऊपर वाले पोर्शन में। मैंने तफसील से समझाया। हमारे कमरों में कौन रहता है? इसने विंडो स्क्रीन से बाहर देखते हुए बज़ाहिर नॉर्मल अंदाज में पूछा। पर यह मैं जानता था कि इसके अंदर किस कदर हलचल मची हुई है। इसे ये भी घबराहट हो रही थी कि मैं इसे छोड़कर अपने फ्लैट में चला जाऊंगा। जिस तरह मैं इसके बगैर इस घर में नहीं रह सका, यकीनन वो भी घबराएगी। पता नहीं, शायद हमारी यादें। मेरा मुबहम सा जवाब उसे चुभा था। वो नागवारी से करोट बदल कर रह गई। माहौल की इस नागवारी को मिटाने को मैंने रेडियो ऑन कर दिया। माही वे मोहब्बतां सच्चियां ने, मूंग दा नसीबा कच होर वे, किस्मत दे मारे उसी की करिए, किस्मत ते किस दा जोर है, वक्त का करम है कि तो बैठा है मेरे रूबरू, है इश्क कितना तुझसे, लफ्ज़ों से कैसे मैं कहूँ, एक नज़र तो देख ले मेरी ओवर वे। उस वक्त मेरे दिल की आवाज़ रेडियो से गूंज रही थी। राबी मेरी तरफ देखे जा रही थी और मेरी मुस्कुराहट गहरी से गहरी होती चली जा रही थी। घर के बाहर पहुंचकर मैंने ज़ोरदार हारन दिया, फिर खुद उतर कर दरवाजे के पास चला गया। जैसे ही दरवाज़ा खुला मैं खाला के गले लग गया। इन्होंने भी मुझे बहुत प्यार किया और मुस्कुराते मुस्कुराते रो पड़े। ऐसा तब हुआ करता था जब वो राबी को बहुत ज़्यादा मिस किया करती थीं। मुझे दीवान पे बैठा कर अनहो नूनहुन्ना ने मेरा सर मुंह चूमा। हैप्पी बर्थडे मेरी जान मेरे लाल। मैं चौंका, और आज मेरा बर्थडे था और मुझे याद ही नहीं। तेरे लिए केक और तेरी पसंद की बेकरी मंगवा कर रखे हैं। अब चाय बना कर लाती हूँ, दोनों साथ में पिएंगे। इतने दिन हो गए मिले हुए, आज दिल की बातें करेंगे। इन्होंने मेरे चेहरे पे प्यार से हाथ फेरा तो मैंने हाथ थाम लिया। सरप्राइज तो मैं भी लाया हूँ आपके लिए। अच्छा चल दिखा फिर अपना सरप्राइज। वो दीवान पे मेरे साथ बैठ गईं। आप आंखें बंद करके बैठे, मैं बाहर से लेकर आता हूँ। कार में भूल आया हूँ। मैं कहकर बाहर निकला। आज मेरे कमरे का दरवाज़ा खोला खिला था और ये मुझे अजीब लगा था। अलिफ के अब तक मैंने इस दरवाजे को मुकम्मल तौर पे बंद ही देखा था और राबी के कमरा का दरवाज़ा भी कभी खुला दिखाई नहीं दिया। राबी ने दोनों हाथों से मुंह बंद करके अपनी ससकियों को रोक रखा था। आंसू थे कि बे हते ही चले जा रहे थे। वो दबे कदमों दीवान की तरफ बढ़ रही थी। अभी कदरे फासले पे ही थी कि खाला ने राबी कहकर आंखें खोल दी। राबी को सच में सामने पाकर वो इससे लपट ही गईं।
दोनों कितनी ही देर खड़ी आंसू बहाती रहीं और गले लगकर अपने सीने ठंडे करती रहीं। मैंने इन्हें रोका नहीं कि ये सैलाब आज ही निकल जाना चाहिए, वरना रह रहकर हलचल मचाएगा। खाला गाहे बिगाहे फरत जज्बात से इसकी पेशानी चूम रही थीं। कब थी हाथों को आंखों से लगा लेती थीं। वो राबी को दिल भर कर प्यार कर लेना चाहती थीं कि मबादा ख्वाब टूट ही ना जाए और फिर दिल की हसरत दिल में ही ना रह जाए। चलो जी, बंद करो ये लाइव शो। पहले मेरे हाथों की चाय पी लें, मुझे बर्थडे का गिफ्ट दे दें, फिर बाकी की किस्त पूरी कर लीजिएगा। मैंने माहौल बदलने की कोशिश की। दोनों खवातीन एक दूसरे से अलग होकर बैठ गईं और ज़बरदस्ती मुस्कुराने की कोशिश करने लगीं। मैं ने किचन से सब सामान लाकर सामने रख दिया। मैंने केक काटा तो बस तालियां फिजा में गूंजी। अल्फाज कोई भी अदा ना कर पाया। खाला ने मुझे एक डब्बा तोहफे में दिया। खोल लूँ? मैंने पूछा। इन्होंने मुस्बत अंदाज में सर हिला दिया। मैंने जल्दी जल्दी खोला तो अंदर से एक टेडी बियर निकला, भूरे रंग का, बहुत क्यूट सा। इसके हाथों में एक दिल था जिस पे I love you लिखा था। मैंने बढ़कर सर खाला की गोद में रख दिया। इन्होंने भी मुझे प्यार किया। इस दौरान राबी बस मुस्कुरा कर सब देख रही थी। इसकी मुस्कुराहट में बल्ला की अफसुर्दगी थी। शायद पाँच साल ज़ाया होने का दिख था। इन मोहब्बतों से महरूमी का अफसोस। सब ने चाय पी, केक खाया। मैंने सीन बे चीज़ों के साथ अच्छा खासा इंसाफ कर डाला। रामीन, रामीन बेटा बात सुनो। खाला ने ऊपर जाने वाली सीढ़ियों के पास जाकर आवाज़ लगाई। एक बारह तेरह साला लड़की नीचे उतर आई। जी खाला जी, वो ताबादारी से बोली। मेरी बेटिया, वो सामने वाला कमरा साफ कर दो जैसे कल किया था ना, बिल्कुल वैसे ही उसे भी साफ कर दो। खाला ने लिजाजत से कहा तो वो फौरन ज़रूरी सामान और चाबी लेकर कमरे की तरफ बढ़ गई। खाला हमारे बीच आ बैठी। ये मेरी छोटी राबी है, बहुत प्यारी बच्ची है, आज तक मेरी कोशिश बात नहीं टाली उसने। खाला ने मोहब्बत भरे लहजे में बताया। साथ में चोर निगाहों से राबी को देखने लगी। वो अपने के पे शर्मिंदा सी दिखाई दे रही थीं। खुद को बेटी का मुजरिम तस्लीम कर रही थीं। अच्छा खाला जान, मुझे थोड़ा बहुत काम है, मैं करके आया। मैं दोनों माँ बेटी को तन्हाई देने की गर्ज से कहकर उठ खड़ा हुआ। आ जाना, गायब ना हो जाना। मैंने डिनर का इंतज़ाम किया हुआ है और वैसे भी आज तो डिनर एक साथ करना बनता भी है। इन्होंने मोहब्बत से राबी को देखते हुए कहा। मैं मुस्कुरा कर बाहर निकल गया। सड़कों पे इधर इधर वक्त गुजारी करने लगा और अंदाजे लगाने लगा कि आगे क्या होने वाला है, क्या हो सकता है, मुझे क्या करना चाहिए, ऐसा हुआ तो क्या करूँगा, वैसा हुआ तो क्या करूँगा। इन्हीं सोचों में दो घंटे बीत गए। सोचा अब घर चलना चाहिए। वापस आया तो मैं दरवाज़ा खुला ही था। मीम यह बना आहट के अंदर आ गया। दीवान खाली था। मैं आगे बढ़ गया। अपने कमरे का दरवाज़ा पूरा खोला तो एकदम साफ सुथरा कमरा।
हर शय अपनी जगह पे। मैं मुस्कुरा दिया। दूसरी तरफ राबी के कमरे के बाहर पहुंचा तो अंदर से खाल हे की आवाज़ सुनाई दी। वो रो रही थी। दरवाजे की दर्ज से अंदर झांका तो दोनों माँ बेटी एक दूसरे के गले लगी हुई थीं। मेरी जान, तुमने परदेस में तकलीफ़ें काटी हैं तो तुम्हारी माँ ने भी पाँच साल कोई लम्हा सुकून का नहीं देखा। तुम्हारे जाते ही एहसास हो गया कि मैंने गलत किया। मेरे एक गलत फैसला तीन लोगों की खुशियां का कातिल ठहरा। मैंने कहाँ कहाँ किस किस से तुम्हारे बारे में नहीं पूछा, पर हर तरफ से नाकामी हुई। अब ते वाओ हर पल यही दुआ रहती थी कि मेरी राबी सही सलामत हो और मैं मरने से पहले एक बार उसे देख लूं। देखो मेरे रब ने मेरी सुन ली। मेरी राबी मुझे सच्चे दिल से मुआफ़ कर दे। मैं तेरी मुजरिम हूँ, तेरी खुशियों की कातिल है हूँ, मुझे मुआफ़ कर दे। खाला ने इसके आगे हाथ जोड़ दिए, जिसे उसने चूम कर अपनी आंखों से लगा लिया। मैंने अपने आंसू साफ किए और दबे पांव बाहर सहन में जा खड़ा हुआ। खाला जान, कहाँ हैं आप? जल्दी से खाना लगा दें, बहुत भूख लग रही है। अरे कोई है? मैं आवाज़ें लगाने लगा। ऐसा ही जाहिर करवाया कि अभी अभी आया हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग ये तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, comment करें, शेयर करें। शुक्रिया।